Hey everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favorite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक हर क्लास हर सब्जेक्ट के लिए क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, यहाँ पर आपको free of cost quality education provide की जाती है। चाहे आप किसी भी क्लास किसी भी सब्जेक्ट के कोर्स को सर्च करेंगे, आपको कंप्लीट कोर्सेज यहाँ मिल जाएंगे विद प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इसके अलावा ई बुक्स एंड ई नोट्स को भी आप अवेल कर सकते हो, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज एक नया chapter which is excretory products and their elimination. इस चैप्टर में आप सबको पता है कि हम ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ रहे हैं और डेली एक हर चैप्टर में एक नया सिस्टम पढ़ते हैं। यहाँ आप पढ़ने वाले हो किसके बारे में? यहाँ आप पढ़ने वाले हो human excretory system के बारे में। वही हमारा आज का टॉपिक भी है। उससे पहले हम लेंगे इस चैप्टर के सारे टॉपिक्स का इंट्रोडक्शन कि आप किन किन टॉपिक्स के बेस पर इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझने वाले हो। ठीक है, यही हमारा पैटर्न है। हम हर चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले उस सारे टॉपिक्स का इंट्रोडक्शन लेते हैं, then हम आते हैं किस चीज के ऊपर, टॉपिक्स के ऊपर। तो human excretory system से हम स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले कि हम स्टार्ट कर दें लेक्चर को और खो जाएं इस नए सिस्टम की दुनिया में, फटाफट से आपको कर देना है इस सेशन को लाइक एंड शेयर कर देना है अपने सारे ही दोस्तों के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। सबसे पहले देखते हैं कि कितने टॉपिक्स आपको यहाँ पर समझने हैं। <clears throat> सी, human excretory system में आप सबसे पहले समझोगे कि भाई कितने ऑर्गन से मिलके बना है, कैसा ये सिस्टम है, कैसे वर्क करता है। ठीक है, इसके बारे में समझोगे। फिर आप आओगे यूरिन फॉर्मेशन के ऊपर। यूरिन फॉर्मेशन कैसे होता है, ठीक है, कौन सा ऑर्गन यूरिन को बनाता है, वहां पर यूरिन कैसे बनती है, कहां स्टोर होती है, किसके थ्रू पास होती है। कोई तो ऐसा ट्यूब होगा, कोई ऐसा पाइप होगा, कोई ऐसे ट्यूब्यूल्स होंगे जो क्या करवाएंगे, इसे पास ऑन करवाएंगे, बिल्कुल करवाएंगे। तो कुछ ट्यूब्यूल्स के फंक्शन के बारे में आपको समझना है कि कौन से ट्यूब्यूल्स हैं, कहां कहां पाए जा रहे हैं, क्या फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं, क्या सिर्फ ये एक पाइप की तरह वर्क कर रहे हैं जो किसी भी लिक्विड को, यूरिन को, वाटर को क्या करवा देते हैं, सिर्फ पास ऑन करवा देते हैं। जनरल टर्म्स में अगर हम बात करें कि क्या ये सिर्फ पाइप की तरह वर्क करते हैं कि बस इनके थ्रू कुछ भी चीज आपने पास करवाई तो वो उसे क्या कर देंगे, एक एंड से दूसरे एंड तक ट्रांसफर करा देंगे। क्या ये सिर्फ इसी तरह वर्क करते हैं या कोई एक्स्ट्रा फंक्शन भी इनके होते हैं, जैसे रीअब्जॉर्प्शन करना? बिल्कुल याद आ रहा है टर्म सभी को। आप सबको पता है कि जितना अमाउंट ऑफ यूरिन बनता है उसका काफी सारा, ठीक है, उसका काफी सारा जो लिक्विड मैटर है वो क्या हो जाता है, वापस से रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। ठीक है, अब ये रीअब्जॉर्प्शन कैसे होता है, यूरिन को क्यों एब्जॉर्ब करना है, यूरिन जो बना है क्या वो एब्जॉर्ब होता है या उसके पहले वाला कोई मटेरियल जो है उसमें से सिर्फ वाटर कंटेंट को एब्जॉर्ब करते हैं, ये क्या कहानी है, ये आपको यहाँ समझनी है। ठीक है, Mechanism of concentration of filtrate में। Then regulation of kidney function, kidney जो अपने सारे फंक्शंस को परफॉर्म कर रही है, ठीक है, क्या इसे कोई सुपीरियरली रेगुलेट कर रहा है इसके फंक्शंस को, इसके मैकेनिज्म को, ये आपको यहां समझना है। रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन, कि किडनी कैसे फंक्शन करती है और किडनी के फंक्शंस को कौन रेगुलेट कर रहा है। Then micturition, micturition क्या है? It is a scientific term या बायोलॉजिकल टर्म आप इसे कहोगे, किस चीज के लिए? The urge to pass the urine out from the body, ठीक है, बॉडी से बाहर यूरिन को पास कराने के लिए जो अर्ज आपकी बॉडी में आप फील करते हो, that is called as micturition in biological terms, ठीक है। अब ये कैसे क्रिएट होता है, ये ये प्रेशर कैसे क्रिएट होता है, <clears throat> किन मसल्स के थ्रू होता है, कौन से हार्मोन से होता है, किसका इसके अंदर रोल है, ये सारी कहानी आपको इसके अंदर समझ आएगी मिक्चुरेशन के अंदर। Then role of other organs in excretion, excretion में और कौन कौन से जो ऑर्गन human excretory system में रोल प्ले कर रहे हैं वो तो ठीक ही है, इनके अलावा क्या कोई दूसरे ऑर्गन भी हैं जो इस एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं, उसे आपको समझना है। Then disorders of excretory system, अब यहां अगर मैं बात करूं तो ये और ये, ठीक है, ये जो दो टॉपिक्स है ना, रेगुलेशन एंड डिसऑर्डर्स, ये तो आप देखोगे कि सारे सिस्टम्स में कॉमन है, चाहे आपने पढ़ा रेस्पिरेटरी सिस्टम, चाहे आपने पढ़ा सर्कुलेटरी सिस्टम, चाहे अब आप पढ़ रहे हो excretory system, सारे ही सिस्टम्स में। इसके बाद भी आपको कुछ सिस्टम्स अभी पढ़ने हैं। हर सिस्टम में आप ये वाले टॉपिक जरूर पढ़ोगे कि उस सिस्टम को, उस सिस्टम के फंक्शंस को कौन सुपीरियरली रेगुलेट कर रहा है, ब्रेन का कौन सा हिस्सा कहां से उसके फंक्शंस को किस तरह से रेगुलेट करता है। रेगुलेशन ऑफ पर्टिकुलर सिस्टम आप जरूर पढ़ते हो। एंड then उस पर्टिकुलर सिस्टम से रिलेटेड डिसऑर्डर्स कौन कौन से होते हैं, कौन सा डिसऑर्डर excretory system में अगर इसकी फंक्शनिंग प्रॉपर ना चले तो होता है, ठीक है, किडनी के फेलियर से कौन सा डिसऑर्डर होता है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर समझनी है, ठीक है। कुछ बेसिक से ही डिसऑर्डर्स आप यहाँ पढ़ते हो, ऐसा नहीं है कि आप पूरा ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज पढ़ने लग जाते हो जो कि क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर है आपका, ठीक है। तो कुछ बेसिक बेसिक से डिसऑर्डर्स आप हर सिस्टम से रिलेटेड जो है वो पढ़ते हो यहाँ पर। ये दो टॉपिक्स आपके कॉमन टॉपिक्स हैं जो सारे सिस्टम्स में आपको मिलेंगे, अभी तक भी मिले हैं, आगे भी मिलेंगे, ठीक है। चलो, तो ये हैं वो सारे टॉपिक्स जो आपको इस चैप्टर में पढ़ना है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं किसके साथ, human excretory system के साथ। लेकिन पहले करेंगे हम क्या, पूरे चैप्टर का कंप्लीट इंट्रोडक्शन। चलो स्टार्ट करेंगे भाई। इंट्रोडक्शन में क्या समझेंगे मैम हम? human excretory system है, एक्सक्रीशन में रोल प्ले करता है, ठीक है, इसके ऑर्गन्स पढ़ना चाहिए डायरेक्टली और एक्सक्रीशन पढ़ना चाहिए डायरेक्टली। हम इंट्रोडक्शन में ऐसा क्या पढ़ने वाले?
देखो, इंट्रोडक्शन में कुछ नया नहीं है। इंट्रोडक्शन में आप ये समझोगे, अभी आपको क्या पढ़ना है, human excretory system. टॉपिक क्या देखा आपने, human excretory system. तो ह्यूमन बींग्स के अलावा भी तो ऑर्गेनिज्म है ना दुनिया में। बस आपको क्या करना है, लोअर ऑर्गेनिज्म से लेकर ह्यूमन के पहले तक के सारे ऑर्गेनिज्म में कौन क्या एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट को रिलीज करता है, कौन सा ऑर्गेनिज्म किस तरीके से बॉडी से अपने वेस्ट को एक्सक्रीट करता है, ये सारे मैकेनिज्म्स आपको समझने हैं। ठीक है, कौन सा ऑर्गेनिज्म किस फाइला का, किस लेवल का ऑर्गेनिज्म है और वो कैसे एक्सक्रीशन कर रहा है, किस चीज को एक्सक्रीट आउट करता है, अमोनिया को करता है, यूरिया को करता है, यूरिक एसिड को करता है, किसे एक्सक्रीट आउट कर रहा है। इस बेसिस पर आपको थोड़ा सा जनरल इंट्रोडक्शन लेना है। समझ आई कहानी? इंट्रोडक्शन में आप क्या पढ़ोगे, आप पढ़ोगे ह्यूमन से पहले वाले ऑर्गेनिजम्स क्या क्या करते थे, कैसे एक्सक्रीट करते थे। फिर धीरे धीरे आपको इंट्रोडक्शन मिलेगा human excretory system का, एंड then topic start होगा human excretory system. ये हमारा पूरा लेक्चर का फ्लो होने वाला है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं भाई इंट्रोडक्शन लेना। That animals accumulate ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide, water and ions like sodium, potassium, chlorine, ठीक है, फॉस्फेट, सल्फेट एटसेट्रा। क्या लिखा मैम ये सब? <clears throat> सिंपल सी चीज है कि ह्यूमंस ये सारी चीजों को एक्यूमुलेट करते हैं। ठीक है, उनके अंदर अमोनिया भी होता है, यूरिया भी होता है, यूरिक एसिड भी होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है, वाटर भी होता है, एक्सेस वाटर जो होता है, आयंस होते हैं कई सारे, सोडियम, पोटेशियम, क्लोरीन आयंस, ठीक है, और फॉस्फेट होता है, सल्फेट, ये सारी चीजें हमारे अंदर होती हैं। That is either by metabolic activities और by other means like excess ingestion. ये सब हमारे अंदर आता कैसे? या तो मेटाबॉलिकल एक्टिविटीज के थ्रू प्रोड्यूस होता है या फिर बहुत ज्यादा एक्सेस इंजेशन से होता है। ठीक है, बहुत ज्यादा इंटेक कर लिया आपने इन चीजों का, तब आता है ये हमारे अंदर। कैसे आएगा? तो these substances have to be removed totally और पार्शियली। अब ये जो भी चीजें आपके अंदर मेटाबॉलिक एक्टिविटी से प्रोड्यूस हो गई है या फिर आपने इनका एक्सेस इंजेशन कर लिया है, एक्सेस इंटेक कर लिया है, जिस भी वजह से ये आपकी बॉडी में एक्यूमुलेट हो गई है, हो तो गई है ना, हो तो गई है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बॉडी से इन्हें जितना उनसे हार्म पहुंच रहा है, ठीक है, जितनी रिक्वायरमेंट है उतना रख के बाकी या तो आप टोटली उसको एक्सक्रीट आउट करोगे या पार्शियली करोगे, पर बॉडी से एक्सेस अमाउंट का कोई भी सब्सटेंस हो, अगर अमाउंट एक्सेस है तो उसको एक्सक्रीट आउट तो करना पड़ेगा। ठीक है, इतनी चीज क्लियर। तो in this chapter you will learn the mechanism of elimination of these substances with special emphasis on common nitrogenous wastes. इस चैप्टर में आप यही समझने वाले हो कि इन सारे सब्सटेंसेस को आप बॉडी से बाहर एलिमिनेट कैसे करते हो। ठीक है, इन सारे आ, चैप्टर के टॉपिक्स में आप यही समझने वाले हो कि ये सारे वेस्ट को आप कैसे बॉडी से बाहर एलिमिनेट आउट करते हो, ठीक है। तो समझते हैं इस टॉपिक को। चलो सी, अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड, क्या है ये सब? क्या है ये सब? ये सारे नाइट्रोजनस वेस्ट हैं, ठीक है। आपको आपकी बॉडी से यहां पर जो आप पढ़ रहे हो, जो आप पढ़ते हो मैम डाइजेशन में भी तो हमने पढ़ा था कि जो एक्सेस होता है उस सबको क्या करते हैं हम एनएस के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। तो यहां क्या नया पढ़ने वाले हैं? excretory system में आप पढ़ने वाले हो अबाउट द नाइट्रोजनस वेस्ट, कि बॉडी से नाइट्रोजनस वेस्ट को आप कैसे एक्सक्रीट आउट कर रहे हो। यहां पर रोल प्ले करता है आपका human excretory system human beings में, ठीक है। किडनीज ये अपना रोल प्ले करती है। बात अगर हम करें एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट की तो वो क्या होते हैं? वो होते हैं नाइट्रोजनस वेस्ट। अलग अलग ऑर्गेनिज्म में अलग अलग नाइट्रोजनस प्रोडक्ट जो है वो क्या होता है? एक्सक्रीटरी होता है। अब जैसे अगर हम बात करें, ठीक है, अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड, ये वो मेजर फॉर्म्स है नाइट्रोजनस वेस्ट के जो कि एक्सक्रीट होते हैं by the animals. And ammonia is the most toxic form and requires large amount of water for its elimination. Ammonia जो है वो सबसे ज्यादा टॉक्सिक फॉर्म है और इसको लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर की जरूरत होती है जिससे आप इसे एलिमिनेट कर सको। किसकी बात करेंगे? ये यहाँ पर मैं क्यों लिख रही हूँ दोबारा से, क्योंकि इससे क्वेश्चंस आते हैं। अनोनिया नहीं होता है मैडम, अमोनिया होता है, ठीक है। अमोनिया सबसे ज्यादा, अरे कम बना दिया मैंने, सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर इसे चाहिए होता है बॉडी से बाहर एलिमिनेट आउट करने, एलिमिनेट करने के लिए, ठीक है। इसको चाहिए होता है क्या? बहुत ज्यादा large amount of water. Okay, ammonia is the most toxic form, ये बहुत ही ज्यादा टॉक्सिक फॉर्म होता है कंपैरेटिवली अगर आप बात करो कि अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड से, तो कौन सा है? अमोनिया। इसको चाहिए होता है लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर ताकि इसको आप एलिमिनेट कर सको। Whereas uric acid being the least toxic, और अगर लीस्ट टॉक्सिक की बात करें तो यूरिक एसिड क्या है? सबसे लीस्ट टॉक्सिक है, ठीक है। तो लीस्ट टॉक्सिक है तो वो आ जाएगा यहां पर यूरिक एसिड। बचा क्या मैम बीच में, ठीक है। This can be removed within a minimum loss of water. और यूरिक एसिड को रिमूव करने के लिए बॉडी से बाहर उतना ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर नहीं चाहिए होता, ठीक है। बहुत कम वाटर लॉस करते हुए आप इसे बॉडी से बाहर एक्सक्रीट कर सकते हो। किससे? यूरिक एसिड को, ठीक है। तो यूरिक एसिड क्या है? लीस्ट टॉक्सिक, और अमोनिया क्या है? Most toxic. बचा क्या बीच में? एक ही बचा है, यूरिया।
तो ये कहाँ आ गया? मॉडरेट लेवल पर। अपने आप आ गया, उसको लेके नहीं आना पड़ा आपको, अपने आप आ गया मॉडरेट पर। क्यों? क्योंकि मोस्ट टॉक्सिक और लीस्ट टॉक्सिक आपने देख लिया, ठीक है। Now the process of excreting excreting ammonia is ammonotelism. अब यहां पर देखो दो टर्म्स आपको समझने हैं जो कि बिल्कुल एक, एक जैसे ही है, उसमें कुछ ऐसा समझने वाला नहीं है, बहुत ज्यादा ऐसा याद करने वाला नहीं है। अमोनिया को एक्सक्रीट करने वाले ऑर्गेनिजम्स अमोनोटेलिक कहलाएंगे और ये प्रोसेस कहलाएगी अमोनोटेलिज्म, ठीक है, ये प्रोसेस कहलाएगी अमोनोटेलिज्म। क्लियर? देखो process of excreting excreting ammonia is ammonotelism. Ammonia को एक्सक्रीट करने की प्रोसेस अमोनोटेलिज्म कहलाएगी और ऑर्गेनिज्म कहलाएंगे क्या? ऑर्गेनिज्म कहलाएंगे अमोनोटेलिक, ठीक है। और वैसे ही लिखा हुआ है यहां पर, चलो लिखा है भाई, इसको अपन हटा देते हैं, अमोनोटेलिक, ठीक है, अमोनोटेलिक कहलाएंगे। अमोनिया को एक्सक्रीट करने वाले ऑर्गेनिजम्स अमोनोटेलिक कहलाएंगे। ओके, तो the process of excreting ammonia in is ammonotelism and the organism which exhibit ammonotelism are called as ammonotelic in nature. बात करें अगर इनके एग्जाम्पल की तो कई सारी bony fishes ammonia excrete out करती हैं, aquatic amphibians and aquatic insects, these are ammonotelic in nature. ये कैसे होते हैं नेचर में? अमोनोटेलिक होते हैं। And ammonia as it is readily soluble, ठीक है, अमोनिया क्योंकि क्या होती है, रेडिली सोल्यूबल होती है, तो is generally excreted by diffusion across body surface. अब ये क्या करती है, बॉडी सरफेस से डिफ्यूजन के थ्रू एक्सक्रीट आउट होती है, ठीक है। अमोनिया बॉडी सरफेस से डिफ्यूजन की प्रोसेस को फॉलो करते हुए एक्सक्रीट आउट होती है। ओके, सी, तो अमोनिया क्योंकि रेडिली सोल्यूबल है तो is generally excreted by diffusion across the body surface और through the gill surface in fishes as ammonium ions. Fishes में जो गिल सरफेस होता है उनके थ्रू या बॉडी सरफेस से ही अमोनियम आयंस के फॉर्म में ये क्या हो जाती है, बॉडी से बाहर एक्सक्रीट आउट हो जाती है बॉडी के सरफेस को यूज करके, ठीक है। डिफ्यूजन की प्रोसेस हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि सरफेस जहां पर क्या हो, आउटसाइड बॉडी के बाहर जो एटमॉस्फेयर है उसमें क्या हो, अमोनियम आयंस का कॉन्सेंट्रेशन लो हो, और बॉडी के अंदर जब क्या हो जाए, कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो जाए, तो ज्यादा से कम की तरफ मूवमेंट होगा, किसका, अमोनियम आयंस का। और इसी को आप कह रहे हो कि ये डिफ्यूजन एग्जिबिट करते हैं, प्रोसेस ऑफ डिफ्यूजन एग्जिबिट करते हैं और क्या करते हैं, एक्सक्रीशन करते हैं। एंड Kidneys do not play any significant role in its removal. Ammonia की अगर हम बात करते हैं तो इसके रिमूवल में किडनीज अपना कोई ऐसा स्पेसिफिक रोल प्ले नहीं करती, ठीक है। Kidneys do not play any significant role in the excretion of ammonia. किसके एक्सक्रीशन में बात कर रहे हैं हम? अमोनिया के एक्सक्रीशन में किडनीज ऐसा कोई स्पेसिफिक रोल प्ले नहीं करती, ठीक है। अब बात करें आगे कि अमोनिया का तो मैम नहीं कर रही है, ठीक है, तो आगे क्या हो रहा है फिर? सी, पहले हम सारे ऑर्गेनिज्म पढ़ेंगे, ठीक है, जो भी लोअर ऑर्गेनिजम्स हमारे लिए पढ़ना जरूरी है, तीनों तरह के, अमोनोटैलिक, यूरियोटैलिक, यूरिकोटैलिक, सबको पढ़ेंगे, देन आएंगे human excretory system पे, ये फ्लो रहने वाला है। ओके, सी, तो terrestrial adaptation necessitated the production of lesser toxic nitrogenous waste like urea and uric acid for conservation of water. जो टेरेस्ट्रियल अडेप्टेशन हुआ, ठीक है, जब लोगों को देखो, जब तक पानी वाले ऑर्गेनिज्म है तो उनको तो पानी की भाई कोई कमी नहीं है, वो तो क्या कर सकते हैं, लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर उनके पास तो है जिससे वो अमोनिया को एक्सक्रीट कर सके। लेकिन अमोनिया ले रहा है लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर, और जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिजम्स हैं अगर हम उनकी बात करें तो कंपैरेटिवली उनके पास पानी कम है। इन्हें क्या करना पड़ेगा, इन्हें अडेप्ट करना पड़ेगा, इन्हें ऐसे नाइट्रोजनस वेस्ट बनाने पड़ेंगे अपने एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट में कि भाई जो कम पानी ले अमोनिया के कंपैरिजन में। तो इसको आप कैसे बताओगे, इसे आप ये बताओगे कि टेरेस्ट्रियल अडेप्टेशन जब हुआ, यहां पर ये जो जरूरत पैदा हुई कि भाई कम पानी में आप जिसको एक्सक्रीट आउट कर सको ऐसा कोई नाइट्रोजनस वेस्ट होना चाहिए, तो यहां पर फिर लेस टॉक्सिक नाइट्रोजनस वेस्ट की बात निकल कर आई, which are urea and uric acid, जिससे पानी का कंजर्वेशन हो सके, बॉडी का जो वाटर अमाउंट है वो क्या है, अमाउंट ऑफ वाटर जो है बॉडी के अंदर वो क्या हो, कम लॉस हो। क्या आया बीच में, कम अमाउंट ऑफ वाटर से ही एक्सक्रीट होने वाले यूरिया और uric acid. Now mammals and many terrestrial amphibians and many marine fishes, ठीक है, मैमल्स की अगर हम बात करें, टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस की अगर हम बात करें, मैरीन फिशेस की अगर हम बात करें, तो ये मेनली एक्सक्रीट करती हैं यूरिया, और इन्हें आप कहते हो यूरियोटेलिक एनिमल्स। क्या कहते हो इन्हें? यूरियोटेलिक एनिमल्स कहते हो, ठीक है, जो कि बिल्कुल बेसिक है, जो कि बिल्कुल बेसिक है, यूरियोटेलिक, ठीक है, अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक, सिंपल है, अमोनियोटेलिक, ठीक है, अमोनोटेलिक और यूरियोटेलिक, सिंपल है। अमोनिया को एक्सक्रीट करने वाले अमोनोटेलिक और यूरिया को एक्सक्रीट करने वाले यूरियोटेलिक। अब बचा क्या, यूरिक एसिड, तो यहां भी कुछ नहीं, यूरिक तो पूरा रहेगा, ओटैलिक लगा दोगे आप, यूरिकोटैलिक, ठीक है, यूरिकोटैलिक। तो लर्न करना भी भाई इसके लिए बहुत आसान है, ऐसा कुछ इसमें कॉम्प्लेक्स नहीं है, सिंपल है। Ammonotelic, ureotelic, uricotelic. Ammonotelic ammonia excrete करने वाले, यूरियोटेलिक यूरिया एक्सक्रीट करने वाले यूरिकोटैलिक यूरिक एसिड एक्सक्रीट करने वाले, ठीक। Now ammonia produced by metabolism is converted into urea in the liver of these animals. ये एनिमल्स करते क्या हैं? हाँ, यहां पर ये होता है कि मेटाबॉलिज्म से जो अमोनिया प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, मेटाबॉलिज्म से जो मेटाबॉलिक एक्टिविटीज चलती हैं बॉडी के अंदर, सेल्यूलर एक्टिविटीज चलती हैं, उससे जितनी भी यूरिया प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, उससे जितनी भी यूरिया प्रोड्यूस हो रही है, सॉरी अमोनिया प्रोड्यूस हो रही है, ये क्या करते हैं, उसको यूरिया में कन्वर्ट कर देते हैं। कहां पर? लिवर में। अपने लिवर में ये उस अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट कर देते हैं and release into the blood which is filtered and excreted by the kidneys, और फिर उसको रिलीज कर देते हैं ब्लड में। मतलब हुआ क्या कि बॉडी में जो भी सेल्यूलर एक्टिविटीज से अमोनिया प्रोड्यूस हो रही थी उसको लिवर में भेजा, लिवर ने उसे यूरिया में कन्वर्ट करा, यूरिया बना के फिर उसने क्या कर दिया, उसे ब्लड में रिलीज कर दिया, और ब्लड ने फिर उसे क्या करा, किडनी में, जो ब्लड में यूरिया था वो कहाँ चला गया, किडनी के पास चला गया, किडनी ने उसे क्या कर दिया, फिल्टर कर दिया, ठीक है, किडनी से उन्हें क्या कर दिया, <coughs> फिल्टर किया। And then some amount of urea may be retained in the kidney matrix of some of these animals to maintain a desired osmolarity. अब यहां पर क्या होता है, एक डिजायर्ड ऑस्मोलैरिटी को बनाए रखने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए कुछ अमाउंट ऑफ यूरिया हमेशा किडनी मैट्रिक्स में बना रहता है, ठीक है। Reptiles, birds, land snails, insects ये एक्सक्रीट करते हैं nitrogenous waste as uric acid in the form of pellet और paste with a minimum loss of water and they are called as uricotelic animals. आपने अगर किसी बर्ड का excretory प्रोडक्ट देखा हो अगर, तो आपने देखा होगा जो बर्ड्स का एक्सक्रीटा होता है वो काफी ज्यादा ड्राई होता है, काफी ज्यादा ड्राई होता है। क्यों? क्योंकि उन्हें यूरिक एसिड एक्सक्रीट करना होता है और इसमें इन्हें बहुत ही लेस, ठीक है, लीस्ट अमाउंट ऑफ वाटर जो है इसमें लॉस्ट होता है इसको एक्सक्रीट करने में, इसीलिए उनका एक्सक्रीटा जो होता है वो बहुत ज्यादा ड्राई होता है या फिर एक पेस्ट की तरह होता है, ठीक है, या फिर एक पेस्ट की तरह होता है, पैलेट और पेस्ट जिसे आप कहते हो, ठीक, with minimum loss of water. They excrete what? They excrete uric acid and called as what? Uricotelic animals. क्या कहलाते हैं? यूरिकोटैलिक एनिमल्स, ठीक है। चलो ये क्लियर करते हैं। अब आपने तीनों तरह के excretory प्रोडक्ट वाले ऑर्गेनिज्म समझे, एग्जाम्पल भी देखे, फटाफट से छोटा सा इंट्रोडक्शन पार्ट बाकी है वो ले लेते हैं और human excretory system पर आते हैं। चलो A survey of animal kingdom presents a variety of excretory structures. Animal kingdom का एक सर्वे जो है वो कई सारे वैरायटी ऑफ excretory स्ट्रक्चर्स को बताता है। जैसे कि मोस्ट ऑफ द वर्टिब्रेट्स, ज्यादातर वर्टिब्रेट्स की अगर हम बात करें तो ये स्ट्रक्चर्स काफी सिंपल ट्यूबुलर फॉर्म्स की तरह होते हैं, सिर्फ काफी सारे ट्यूब्स, सिंपल सिंपल ट्यूब्स पाए जा रहे हैं। और अगर बात करें वर्टिब्रेट्स की, बात करें वर्टिब्रेट्स की तो they have complex tubular organs called kidneys. Kidney क्या है? ट्यूबुलर ऑर्गन कहते हैं ना किडनी को, क्योंकि इसमें है ही क्या, इसमें इतने सारे इतने सारे ट्यूब्स हैं, इतने सारे ट्यूब्स हैं। अब ये ट्यूब क्या करते हैं ये आपको पता है, एक अलग ही पूरा आपका टॉपिक है, फंक्शंस ऑफ द ट्यूब्यूल्स, ठीक है। ये पूरा टॉपिक ही आपका अलग है, फंक्शंस ऑफ ट्यूब्यूल्स, इसीलिए है कि भाई किडनी है क्या, किडनी पूरा ट्यूब्यूलर ऑर्गन है, इसमें बहुत सारे ट्यूब्यूल्स हैं, तो ट्यूब्यूल्स का फंक्शन आप अलग से पढ़ोगे एक टॉपिक में। ओके, चलो भाई, अगर आपको लेक्चर समझ आ रहा है, अगर आप टॉपिक समझ पा रहे हो, कॉन्सेप्ट आपके समझ में आ रहा है, आपको समझ आ रहा है कि आपको यहाँ पर ncert का कोई एक हिस्सा ऐसा नहीं बाकी बचने वाला जो अपन नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो इस चीज को भाई शेयर भी करते रहा करो, ठीक है, एंड लाइक जरूर कर दो सेशन को, कमेंट करके बताते रहा करो कि कहाँ क्या चीजें समझ आ रही हैं, और अगर कुछ नहीं आ रहा है तो भी। चलो, some of these structures are mentioned here. कुछ स्ट्रक्चर्स की अगर हम बात करें जो प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म से लेकर लोअर ऑर्गेनिज्म से लेकर अभी तक दिखे जाते हैं, which are protonephridia और flame cells are the excretory structures in platyhelminths. Protonephridia और फ्लेम सेल्स ये excretory स्ट्रक्चर है किसके अंदर, प्लेटीहेलमिन्थ्स में, जैसे कि फ्लैटवॉर्म्स, प्लानेरिया, ये सब आते हैं इसमें। Rotifers, some annelids and the cephalochordate amphioxus, ठीक है। यहां पर बात हमने किसकी की है, excretory स्ट्रक्चर की हम बात कर रहे हैं कि कौन किस तरह से एक्सक्रीशन करता है, फ्लेम सेल्स की बात होगी। Protonephridia are primary concerned with ionic and fluid volume regulation that is called as osmoregulation. Protonephridia का फंक्शन मेनली क्या है, मेनली इनका फंक्शन है आयोनिक और fluid volume regulation which is called as osmoregulation, जिसे आप क्या कहते हो, ऑस्मोरेगुलेशन कहते हो। And nephridia are the tubular excretory structures of earthworms and other annelids. अगर हम अर्थवॉर्म्स और बाकी एनिलिड्स की बात करें तो इनमें एक्सक्रीशन होता है नेफ्रिडिया के थ्रू, ठीक है। ये सारी चीजें आपको सुनी सुनाई ही लगेंगी, हर सिस्टम में ये सब कुछ आपको सुना हुआ लगेगा, क्योंकि ये सब कुछ आप पढ़ चुके हो एनिमल किंगडम के अंदर, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने आपको एनिमल किंगडम में पढ़ाई है, तो कुछ भी नया तो नहीं है यहाँ पर। Okay, next, nephridia help to remove nitrogenous waste and maintain a fluid and ionic balance. Nephridia क्या करते हैं, इन नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करने में हेल्प करते हैं और फ्लूइड और आयोनिक बैलेंस को बना के रखते हैं, ठीक है। Then और भी कई सारे excretory system आपने पढ़े हुए हैं जो अलग अलग ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। जैसे आपने पढ़ा हुआ है अबाउट the Malpighian tubules, क्या है ये? बहुत ही फेमस नाम सबने सुना हुआ है। ये है excretory structures of most of the insects including cockroaches. ठीक है, कॉकरोच के भी ये क्या है, excretory स्ट्रक्चर है। Okay, most of the insect, Insecta, भाई क्लास इंसेक्टा को कैसे भूल सकते हो आप? ठीक है, इंसेक्टा को कैसे भूल सकते हैं हम, सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा नंबर में पाए जाने वाले। ठीक, तो इंसेक्ट्स का एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर क्या है? माल्फिजियन ट्यूब्यूल्स और कॉकरोच के भी। Malpighian tubules help in the removal of nitrogenous waste and osmoregulation. ये भी यही करते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करवाते हैं, ऑस्मोरेगुलेशन को मेंटेन करते हैं। एंटेनल ग्लैंड्स और green glands perform the excretory function in crustaceans like prawns. अगर हम प्रॉन्स जैसे ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो इनके पास पाई जाती हैं ग्रीन ग्लैंड्स, जिन्हें और क्या कहते हैं, एंटेनल ग्लैंड्स। ठीक है, तो एंटेनल ग्लैंड्स और ग्रीन ग्लैंड्स ये excretory system या एक्सक्रीटरी फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं किसके अंदर, क्रस्टेशियंस के अंदर, जैसे कि प्रॉन्स, जैसे कि प्रॉन्स। ओके, यहां आपको समझ आया होगा पूरा का पूरा फ्लो कि प्रीवियस ऑर्गेनिजम्स में कैसे एक्सक्रीटरी फंक्शंस को कौन परफॉर्म कर रहा है, कौन कौन से उनके एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स उनके अंदर पाए जा रहे हैं, किसके अंदर कौन सा पाया जा रहा है, कौन क्या एक्सक्रीट करता है, अमोनिया, यूरिया या यूरिक एसिड, ये सारी चीजें आपको समझ अभी तक आई होंगी। ठीक है, प्रीवियस से लेकर यहाँ तक हम लोअर ऑर्गेनिज्म से लेकर यहाँ तक आ गए हैं और अब आपको स्टार्ट करना है टॉपिक human excretory system. ठीक है, ह्यूमन बींग्स का excretory system कैसा होता है, कौन कौन से ऑर्गन उसके पास होते हैं, किस तरीके से वो बॉडी से अपने एक्सक्रीटा को एक्सक्रीट करते हैं, ठीक है, और हमारे अंदर कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, यहां लिखा तो नहीं है कहीं, हमारे अंदर कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, अमोनिया, यूरिया या फिर यूरिक एसिड? जल्दी से बताएं, फटाफट से कमेंट करें, हमारे अंदर कौन सा नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, अमोनिया, यूरिया या फिर यूरिक एसिड? हम क्या हैं, हम अमोनोटेलिक हैं, यूरियोटेलिक हैं या यूरिकोटेलिक हैं? हम कैसे ऑर्गेनिजम्स हैं, जल्दी बताओ। Human beings are what, ammonotelic, ureotelic और यूरिकोटेलिक और ऑल ऑफ देम या फिर नन ऑफ देम। पांच ऑप्शन मैंने आपको दे दिए, A B C D E. फटाफट से कमेंट करके बताओ हम क्या हैं। Human beings are what, ammonotelic, ureotelic, uricotelic और व्हाट, क्या है हम, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, फटाफट से कमेंट करो, what are we, हम कैसे ऑर्गेनिजम्स हैं, हम क्या एक्सक्रीट आउट करते हैं।
क्या होते हैं ह्यूमन बींग्स? अमोनोटैलिक, यूरियोटैलिक या फिर यूरिकोटैलिक। तीनों चीजें आप अभी अभी देख चुके हो। अमोनिया के बारे में भी देख चुके हो, most toxic one, and uric acid के बारे में भी देख चुके हो that it is the least toxic one. एक फ्लो हमने बनाया था, एक बार फिर से बना लेते हैं। एक फ्लो हमने बनाया था about the ammonia, then urea and then uric acid, ठीक है, यही फ्लो बनाया था हमने। अब यहां आप देख रहे हो ऑर्डर, यहां पर मैंने मोस्ट, ठीक है, ग्रेटर ऑर्डर दिया है। किस सेंस में दिया है? टॉक्सिसिटी, ठीक है। मोस्ट टॉक्सिक है क्या? अमोनिया। मोस्ट टॉक्सिक है क्या? अमोनिया। और लीस्ट टॉक्सिक है क्या? Uric acid. अब क्योंकि यूरिया ही बचता है तो ऑब्वियसली वो कहां आ गया? दोनों के बीच में। और हम हैं कहां? हम इन बिटवीन सिचुएशन वाले हैं। That means कि हम हैं यूरिया एक्सक्रीट करने वाले। अच्छा, यूरिया को एक्सक्रीट करने वाले क्या कहलाते हैं? यूरियोटेलिक कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? यूरियोटेलिक कहलाते हैं। तो हम क्या हो गए? Ureotelic animals. हम क्या हो गए? यूरियोटेलिक एनिमल्स हो गए, जो यूरिया को एक्सक्रीट करते हैं अपने एक्सक्रीटा से, ठीक है। और अमोनिया एक्सक्रीट करने वाले अमोनोटैलिक होते थे, यूरिकोटैलिक होते थे, यूरिक एसिड वाले। इतना क्लियर है? अब देखो, मोस्ट टॉक्सिक है अमोनिया, जिसको एक्सक्रीट करवाने के लिए सबसे ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर की जरूरत पड़ती थी। तो यहां क्या हो गया? यहां क्या हो गया? Maximum amount of water needed, ठीक है। और यहां पर minimum amount of water needed, ठीक है। यहां पर maximum amount of water is needed and यहां पर minimum amount of water is needed. And बात करें किसकी? यूरिया की, तो ये फिर से आ गया इन बिटवीन, ये फिर से आ गया इन बिटवीन, मतलब मॉडरेट। कंपैरेटिवली अगर आप बात कर रहे हो ना अभी दोनों के, तो moderate amount of water is needed, ठीक है, moderate amount of water is needed here. यहां पर आपको मॉडरेट अमाउंट ऑफ वाटर की जरूरत पड़ती है। अब ये चीज आप कैसे समझ सकते हो? तो भाई यार इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये देखना पड़ेगा कि यूरिक एसिड की अगर हम बात करें तो बर्ड्स एक एग्जांपल है हमारे पास, ठीक है, जो यूरिकोटैलिक होते हैं। बर्ड्स का जो एक्सक्रीटा होता है वो बहुत ही ज्यादा ड्राई होता है और बहुत ही ज्यादा पेस्ट लाइक होता है। यूरिक एसिड को वो एक्सक्रीट करते हैं और जिसे बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करने के लिए बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ वाटर की जरूरत नहीं पड़ती।
ठीक है, ये एक एग्जाम्पल है। और उससे अगर आप कंपैरेटिवली आओगे ह्यूमन बींग्स के तरफ तो आप देखोगे कि एक्सक्रीटा में जो अमाउंट ऑफ वाटर होता है वो मॉडरेट होता है। ठीक है, तो इतनी कहानी आपको क्लियर हुई। बार बार हमने फोकस किया किसके ऊपर, यूरिया के ऊपर, मतलब यूरिया को एक्सक्रीट करने वाले यूरियोटैलिक, जो कि कौन है, हम है। ठीक है, हम अपनी इस वक्त किसके एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, सिर्फ हम अकेले नहीं है, पर हम अभी किसकी बात कर रहे हैं, ह्यूमंस की ही बात कर रहे हैं, क्योंकि हम पढ़ने जा रहे हैं human excretory system. ठीक है, सिंपल है। हमें क्या चाहिए होता है भाई, हमें बॉडी से अपने Excretory Products को, यूरिया को बाहर निकालने के लिए मॉडरेट अमाउंट ऑफ वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। स्टार्ट करते हैं पढ़ना human excretory system को। क्लियर है कहानी? देखो, in humans the excretory system consists of a pair of kidneys. Human beings में excretory system में क्या क्या आता है? Pair of kidney, one pair of ureters, urinary bladder and a urethra. Humans की अगर हम बात करें तो excretory system consist of a pair of kidneys, ठीक है, मतलब दो किडनीज होती हैं, जैसा कि आप यहां देख रहे हो, अ पेयर ऑफ किडनीज, ठीक है, then pair of ureters, her kidney से उसके सिक्रीशन को बाहर लेके जाने वाली, ठीक है, हर किडनी से वो क्या कहलाएगी इसकी, वो क्या कहलाएगी इसकी, यूरेटर। क्या कहलाएगी वो, यूरेटर कहलाएगी। ठीक है, हर एक को बना लेते हैं, ये देखो यूरेटर्स, ठीक, ureter and then urinary bladder and urethra. अब ये जो किडनी से आ गया है भाई ट्यूब्स के थ्रू, यूरेटर के थ्रू सिक्रीशन, इसको स्टोर कहाँ करेंगे? इसको स्टोर करेंगे यूरेटर से लाकर यूरिनरी ब्लैडर में, ठीक है, ये यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर किया। Then जो ओपनिंग है जिसके थ्रू इसे बाहर रिलीज करेंगे, ये ओपनिंग कहलाएगी यूरिथ्रा, ठीक है, ये ओपनिंग क्या कहलाएगी? यूरिथ्रा कहलाएगी। ओके, क्लियर है कहानी? तो ये है पार्ट्स किसके? ये है पार्ट्स human excretory system के। Pair of kidney, pair of ureter, urinary bladder and urethra. लेकिन ऐसा नहीं है कि excretory system सिर्फ इन चार चीजों से चल जाता है, और भी कई सारी चीजें हैं जो आपको यहाँ डायग्राम में खुद ही दिखाई दे रही हैं, जो कि अपना रोल प्ले करती हैं। देखेंगे सबके बारे में एक बार क्या क्या लेबल किया हुआ है यहाँ पर।
क्या क्या लेबल किया हुआ है यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं मैम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट से पार्ट्स, जो एक तो मैंने हाईलाइट कर दिया एज ग्रीन, दूसरा आपको दिख ही रहा है। इसे अगर आप देखोगे तो ये क्या है मैम, ये है डॉर्सल एओर्टा। क्योंकि इनका होना यहाँ क्यों जरूरी है, इनका होना यहाँ क्यों जरूरी है, डॉर्सल एओर्टा का और इंफीरियर वेना कैवा का, इन दोनों का यहाँ होना क्यों जरूरी है? क्योंकि जो ये एक्सक्रीटरी वेस्ट है ये किसके थ्रू, किसके अंदर है, ब्लड के अंदर है। ब्लड में कहां से आया है, लिवर से आया है। ब्लड में कहां से आया है, लिवर से आया है। लिवर से होते हुए ये कहां चला गया, ब्लड ने क्या किया इसे, लिवर ने क्या किया इसे ब्लड में मिक्स कर दिया था। एंड then ये ब्लड से आया कहां पर, किडनीज की तरफ। ब्लड कहां आया, किडनीज की तरफ आया। और किडनीज से, किडनी ने क्या किया, इस ब्लड से नाइट्रोजनस वेस्ट को क्या किया, सेपरेट कर दिया। ठीक है, मतलब ब्लड को क्या किया, प्योरीफाई किया। किस चीज से प्योर किया, नाइट्रोजनस वेस्ट से प्योर किया। ठीक है, यही काम है किडनी का, यही काम है किडनी का। ये फंक्शन जैसे ही इसने अपना परफॉर्म किया और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मैम जो प्योर ब्लड था, जो किडनी ने क्या कर दिया है, फिल्टर कर दिया है, वो चला जाएगा। ठीक है, वापस से बॉडी उसको यूटिलाइज करने लगेगी और जो उससे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट निकला है वो आ जाएगा कहां पर, यूरिनरी ब्लैडर में। यूरिनरी ब्लैडर में आके स्टोर हो जाएगा। यहां तक लाने का काम कौन करेगा, यूरिटर करेंगी, दोनों किडनी से लेकर आएंगी, यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर करेंगी, यूरिथ्रा के थ्रू बॉडी के बाहर कर देंगी। ठीक है, तो प्योर ब्लड को लेके जाना और इम्प्योर ब्लड को जिसमें नाइट्रोजनस वेस्ट है उसे किडनी तक लेकर आने के लिए इन दोनों की जरूरत पड़ेगी, जो है क्या, dorsal aorta and inferior vena cava. इन दोनों की जरूरत पड़ेगी। क्लियर है क्या कहानी यहां तक? इन दोनों की जरूरत यहाँ क्यों पड़ रही है इस सिस्टम में, क्योंकि भाई ब्लड को लाना ले जाना कौन करेगा, यही तो करेंगे। एंड then बात करें अब किडनी के पार्ट्स की, तो इसे आप और अच्छे से अभी पढ़ने वाले हो, बट स्टिल यहाँ भी एक बार देख लेते हैं। किडनी के पार्ट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो एक रीजन सबसे पहला आपको नजर आ रहा है, इसका सबसे पहला रीजन देखो यहाँ पर, ये जो आपको नजर आ रहा है this is pelvis. Then आप अगर इसका बिल्कुल उसकी आउटर मोस्ट कवरिंग वाला रीजन देखोगे तो this is cortex. ठीक है, ये देखो, ये this is cortex and इसके अंदर आपको जो रीजन नजर आ रहा है this is medulla. Pelvis, cortex, medulla, ये सारे पार्ट्स आप अभी पढ़ने वाले हो। Then then ये देखो, यहां से आयोटा से अंदर जा रही है क्या, रीनल वेन। ध्यान देना, लंग्स से आप जब भी कुछ भी रिलेटेड पढ़ते थे तो वहां पर एक टर्म यूज होता था पल्मोनरी, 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 याद है? याद है सबको? पल्मोनरी वेन, पल्मोनरी वर्ड हम यूज करते थे किससे, जब वो एसोसिएटेड है लंग्स से एसोसिएटेड है, पल्मोनरी वर्ड यूज होता है। लिवर से जब चीजें जुड़ी हुई होती हैं तो उसके लिए आप यूज करते हो वर्ड हेपेटिक। क्या वर्ड यूज करते हो? हेपेटिक। वैसे ही जब भी बात होगी किडनी से एसोसिएटेड वेन की, आर्टरी की, तो यहां आप वर्ड यूज करते हो रीनल। ठीक है, क्या वर्ड यूज करते हो? रीनल वर्ड यूज करते हो। Renal artery and renal vein. ठीक है, जो हिस्सा, जो ब्रांच यहां आ रही है वो क्या कहलाएगी? रीनल आर्टरी और रीनल वेन कहलाएगी। क्लियर है क्या इतनी कहानी? रीनल आर्टरी और रीनल वेन। इसके अलावा आपको किडनीज के ऊपर नजर आ रहा है एक portion which is the adrenal gland. ये पोर्शन क्या है? ये है एड्रेनल ग्लैंड। ठीक है, चलो चलो क्लियर करने से पहले एक बार जरा देख लो सारी चीजें समझ में आ रही है या नहीं। बेसिक से पार्ट्स हैं, मेन पार्ट्स आपने क्या देखे excretory system के? पेयर ऑफ किडनी, यूरेटर, ठीक है, ये दोनों क्या है? पेयर्ड। Then आपको क्या मिला कि भाई जो किडनीज ने क्या किया है, यूरिया जो एक्सक्रीट करवाया है वो लेकर आ जाएंगे कौन? यूरेटर लेकर आ जाएंगे, यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर करेंगे, यूरिथ्रा से एक्सक्रीट करेंगे। बाकी चीजें आपको जो नजर आ रही हैं उनका मैंने आपको रोल बताया कि डोर्सल एओर्टा या इंफीरियर वेना कैवा की आपको यहाँ क्या जरूरत है। एंड then kidney के अंदर वाले रीजन्स में कुछ पार्ट्स आपने अभी यहाँ देखे हैं, इसका कंप्लीट स्टडी आप नेक्स्ट पार्ट में करने वाले हो, नेक्स्ट डायग्राम में करने वाले हो। इसके अलावा रीनल वर्ड याद रखना, किडनी से रिलेटेड आर्टरी वेन में रीनल वर्ड यूज होगा, किडनी से रिलेटेड चीजों में रीनल वर्ड यूज होगा। जैसे लंग से रिलेटेड चीजें थी तो पल्मोनरी यूज हुआ था, लिवर से रिलेटेड चीजें होती हैं तो हेपेटिक यूज होता है, वैसे ही किडनी से रिलेटेड चीजों में रीनल वर्ड यूज होगा। ओके, तो renal artery, renal vein and kidneys के ऊपर आपको नजर आ रही है एड्रेनल ग्लैंड। ओके, चलो आगे रीड करते हैं, आगे समझते हैं। Kidneys are reddish brown bean shaped structures. Kidneys क्या होती हैं? Reddish brown bean shaped structures होती हैं, which are situated between the levels of last thoracic and third lumbar vertebrae. अच्छा, यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जरा ध्यान दो। किस किस को ऐसा लगता है कि मैम ये डाइजेस्टिव सिस्टम में भी आया था, सॉरी आपका breathing and exchange of gas में, गैसेस में भी आपने देखा, ठीक है, काफी सारी चीजों में आप ये देखते हो मैम ये लंबर वर्टिब्री और थोरेसिक कैविटी, ठीक है, और मिड थोरेसिक कैविटी में आके डिवाइड हो जाएंगे ब्रोंकाई में, ये सारी चीजें मैम हम पढ़ तो रहे पर हमें नहीं पता ये मिड थोरेसिक कैविटी क्या है, ये वर्टिब्री कौन सी है, ये लंबर वर्टिब्री कहाँ पर होती है, क्या है ये सब कुछ।
ये सब कुछ आपको जो नेक्स्ट चैप्टर आने वाला है लोकोमोशन एंड मूवमेंट, जिसमें आप स्केलेटल सिस्टम को भी पढ़ोगे, वहां पर ये सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। कौन सी रिब है, कहां पर क्या कहते हो, किस रीजन में आके क्या कहलाती है, कैविटी कौन सी कहला रही है, कौन सी वर्टिब्री है, सारा का सारा नॉलेज आपको कहाँ मिलने वाला है, लोकोमोशन एंड मूवमेंट में स्केलेटल सिस्टम के अंदर। ठीक है, वहां ये सारी चीजें आप पढ़ लोगे तब आपको ये सब कुछ क्लियर होने वाला है। जो अभी आपको लगता है कि यार ये सब इस तरह से लिख देते हैं जैसे हमें तो पता ही है, ठीक है, तो पता चलने वाला है नेक्स्ट चैप्टर में। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। कहाँ प्रेजेंट है भाई kidneys? Reddish brown bean shaped structures हैं, राजमा जैसे दिखते हैं। ठीक है, situated between the levels of last thoracic and third lumbar vertebrae. ठीक है, यहां पर ये प्रेजेंट होते हैं, close to the dorsal inner wall of the abdominal cavity, very close to the dorsal inner wall of the abdominal cavity. तो ये कहानी क्लियर है इसकी। आगे बढ़ेंगे, <clears throat> आगे बढ़ेंगे। Each kidney of an adult, each kidney of an adult, एक ज्यादा आगे बढ़ा दिया क्या मैंने? नहीं, क्लियर है ना, यहीं तक हुआ है, हाँ ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे इसी में। Each kidney of an adult human measures 10 to 12 centimetre in length. ध्यान दो, ये जो किडनी का स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है, इसका डायमेंशन क्या है? एडल्ट ह्यूमन की किडनी 10 टू 12 सेंटीमीटर होती है in length, 5 to 7 centimetre होती है in width and 2 to 3 centimetre होती है in thickness, with an average weight of 120 to 170 gram. ठीक है, length, width, thickness and its weight also. ये सारे डायमेंशंस याद रखना। किसके डायमेंशंस? किडनी के डायमेंशंस। क्या क्या कह रहे हैं? हर किडनी जो होती है ह्यूमन एडल्ट की, वो होती है 10 to 12 centimetre in length, 5 to 7 in width. ठीक है, लेंथ में 10 to 12 centimetre, 10 to 12 centimetre. And बात करें किसकी? विड्थ की, तो it is 2 to 3 centimetre, hmm sorry 5 to 7 centimetre. क्या हुआ इसे? 5 टू 7 सेंटीमीटर। बात करें अब इसकी थिकनेस की, तो थिकनेस कितनी है? थिकनेस है इसकी 2 टू 3 सेंटीमीटर। ठीक है, थिकनेस को हम कैसे बता सकते हैं? जो थर्ड डायमेंशन होगा इसका, ठीक है, थर्ड डायमेंशन हम कैसे बता सकते हैं? यहां बता सकते हैं, पर आपको समझना पड़ेगा कि बात चल रही है थिकनेस की। ठीक है, तो थिकनेस कितनी है? 2 टू ओफो, टू टू थ्री सेंटीमीटर। और अगर बात करें वेट की तो its weight is 120 to 170 ग्राम। ठीक है, डायमेंशंस याद रखना, कोई भी बेसिक सा क्वेश्चन जब भी पूछा जाए तो उसमें ये सारी चीजें आ जाती हैं। ठीक है, बेसिक सा क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव आ गया आपका, एमसीक्यू आ गया, वहां पर ये चीजें होती हैं। ठीक, 10 to 12 centimeter in length, 5 to 7 centimeter in width and 2 to 3 centimeter in thickness. And then weight है, एक किडनी की बात चल रही है, दोनों की नहीं, एक किडनी की बात चल रही है। देखो ईच किडनी, हर एक किडनी का वेट है इतना, 120 to 170 gram only, gram only. Then towards the center of the inner concave surface of the kidney is a notch called hilum. ठीक है, हर किडनी के आप सेंटर की तरफ अगर देखोगे, towards the centre, towards the centre of the inner concave surface of the kidney, जो ये इनर कॉनकेव सरफेस है किडनी का, ये देखो सेंटर की तरफ अगर आप देखोगे, यहां से देखो सेंटर की तरफ अगर आप देखोगे तो ये जो कॉनकेव सरफेस है किडनी का, ये देखो ये केव बना रहा है ना, ये पूरा कॉनकेव सरफेस, यहां पर आप बताओगे एक region which is the hilum through which ureter, blood vessel and nerves enter, जिसके थ्रू ये सब इसके अंदर एंटर करते हैं। कौन कौन? ये देखो यूरेटर एंटर कर रहे हैं, रीनल पेल्विस, वेन, आर्टरी, ये सब इसके अंदर एंटर कर रहे हैं। किसके थ्रू? हाइलम के थ्रू। हाइलम क्या है? हाइलम किडनी के सेंटर की तरफ उसके कॉनकेव सरफेस की तरफ के अंदर एक आ, अंदर की तरफ जाने वाला एक रीजन है जिसके थ्रू ये सब उसके अंदर एंटर करेंगे। आपको सब कुछ एंटर करता हुआ दिख रहा है, यहाँ से रीनल वेन, वेन एंटर करती हुई दिख रही है, रीनल आर्टरी एंटर करती हुई दिख रही है, यूरिटर यहीं पर एंटर कर रही है। ये पूरा रीजन क्या है? This region is hilum. ये रीजन क्या है? This is hilum. ठीक है, ये रीजन जहां से ये एंटर कर रहे हैं, ठीक है, जहां से ये सब एंटर कर रहे हैं, this region is what? This is hilum. Then inner to the hilum is a broad funnel shaped space called the renal pelvis. अब इस हाइलम से अंदर आप देखोगे तो एक काफी ब्रॉड फनल शेप्ड आपको स्ट्रक्चर नजर आएगा जिसमें आगे की चीजें और ज्यादा अटैच्ड हैं। ठीक है, अब ये रीजन जो पूरा आपको दिख रहा है, this is renal pelvis. ठीक है, this is renal pelvis. देखो ये वाला रीजन, आप ये कह सकते हो कि किडनी की जो ओपनिंग है जहां से उसमें सारी चीजें एंटर कर रही हैं, ठीक है, उसमें आर्टरी एंटर कर रही है, उसमें वेन एंटर कर रही है, उसमें यूरिटर एंटर कर रही है, that region, that opening is called as what? Is hilum. और उस ओपनिंग के बाद जहां से ये सब एंटर तो कर गए, एंटर करके अंदर के पार्ट्स के साथ अदेयर कहां पर हो रहे हैं? एंटर करके अंदर के रीजन्स के साथ अदेयर कहां पर हो रहे हैं? एक ऐसे रीजन में which is a funnel shaped region, जिसे आप कह रहे हो रीनल पेल्विस।
जिसे आप कह रहे हो रीनल पेल्विस, ठीक है, रीनल पेल्विस, क्लियर। इसके बाद विद प्रोजेक्शंस कॉल्ड कैलिसेस। अब इस रीनल पेल्विस में क्या होंगे, कुछ प्रोजेक्शंस होंगे जिन्हें आप कैलिसेस कहोगे। कैलिसेस कुछ नहीं है, एक सिंगुलर बोलोगे आप तो इट इज कैलिक्स, और जब सबकी बात करोगे तो कैलिसेस। ये देखो इस पेल्विस में, इस रीनल पेल्विस में आपको यहां पर अटैच्ड दिखाई दे रहे हैं ये सारे कैलिसेस। इस रीनल पेल्विस में देखो these are calyces, one two three four five six seven, ऐसे कई सारे कैलिसेस उसमें होते हैं। ओके, ऐसे कई सारे कैलिसेस उसमें होते हैं। मतलब इन सबको सिंगुलर आप बोलोगे कैलिक्स, तो ऐसे कई सारे कैलिक्स होते हैं, और सबको आप क्या बोलोगे, कैलिसेस, ठीक। तो इस पेल्विस रीजन से जुड़े हुए हैं कैलिसेस, इस पेल्विस रीजन से जुड़े हुए हैं कैलिसेस, ठीक है। सिंगुलर बोलोगे तो कैलिक्स, एक की बात करोगे तो कैलिक्स। ये देखो, ये देखो यहां पर ये रीजन क्या है, हाइलम के अंदर वाला रीजन इज, हाइलम के अंदर वाला रीजन इज पेल्विस। कौन सा पेल्विस? रीनल पेल्विस, क्योंकि किडनी की बात हो रही है, रीनल टर्म यूज होगा, ठीक है। हाइलम के अंदर वाला रीजन इज पेल्विस। पेल्विस से जुड़े हुए हैं क्या, कैलिक्स बहुत सारे, सबको बोलोगे क्या, कैलिसेस, सबको बोलोगे क्या, कैलिसेस। अब ध्यान दो तो आपको कैलिक्स से भी कुछ अटैच दिख रहा है, कैलिक्स से भी कुछ अटैच दिख रहा है, आते हैं उसके ऊपर भी, आते हैं उसके ऊपर भी। कैलिक्स से क्या अटैच दिख रहा है, the outer, the outer layer of kidney is a tough capsule and inside the kidney there are two zones, outer cortex and an inner medulla. अगर आप बात करोगे किडनी के आउटर मोस्ट सरफेस की, ठीक है, तो वो काफी टफ कैप्सूल की तरह होता है। और किडनी के अंदर वाले रीजन को अगर आप डिफाइन करोगे तो आप दो तरीके से डिफाइन करोगे। किडनी के अंदर वाले रीजन को आप दो तरीके से डिफाइन करोगे। जो आउटर मोस्ट इसका रीजन है इसे आप कहोगे कॉर्टेक्स, जो कि आपको ये दिख रहा है, ठीक है, ये रीजन, ये जो आपको आउटर मोस्ट रीजन नजर आ रहा है, दिस इज द कॉर्टेक्स। ये देखो, ये जो रीजन आपको आउटर मोस्ट नजर आ रहा है ये क्या है, दिस इज कॉर्टेक्स, ये कॉर्टेक्स है। कॉर्टेक्स के बाद, कॉर्टेक्स के बाद इनर मोस्ट पोर्शन की अगर हम बात करें तो दैट इज मेड्यूला। कॉर्टेक्स के बाद इनर मोस्ट की बात हम करें तो दिस इज मेड्यूला, ठीक है। कॉर्टेक्स के बाद अगर हम बात करेंगे तो दिस इज मेड्यूला, यहां पर ये जो रीजन्स आपको सारे दिख रहे हैं, these are medulla. आप क्या बोलोगे इन्हें? मेड्यूलरी पिरामिड बोलोगे, ठीक है। ये जो रीजन्स आपको अंदर नजर आ रहे हैं कॉर्टेक्स से अंदर की तरफ, आउटर मोस्ट, ठीक है, किडनी की बाउंड्री से, जो कि एक टफ कैप्सूल है, उसके बाद वाले रीजन को आप दो जोन में डिफाइन कर रहे हो। आउटर मोस्ट जोन को आप कॉर्टेक्स कह रहे हो, उसके अंदर अब आप देखो, आप कैलिक्स तक तो बता ही चुके थे, बचा क्या उसके अंदर मैम? ये कुछ पिरामिड जैसे दिख रहे हैं। ये पिरामिड क्या है? Medullary pyramid. ये पूरा रीजन क्या है? This is medulla, ठीक है, this is medulla. Outer most is cortex, then inner one is medulla. Medulla region में आपको दिखाई दे रहे हैं बहुत सारे मेड्यूलरी पिरामिड्स, ठीक है। मेड्यूला रीजन में आपको दिखाई दे रहे हैं बहुत सारे मेड्यूलरी पिरामिड्स। सी, इसी के बारे में बोला है नेक्स्ट, इसी के बारे में बोला है next that medulla is divided into a few conical masses. Medulla कई सारे कॉनिकल मासेस में डिवाइडेड है, जिन्हें आप मेड्यूलरी पिरामिड्स कहते हो, which are projecting into the calyces, जो कि किस में? सिंगुलर कैलिक्स, ठीक है, जो कि आपको कहां से निकलते हुए दिख रहे हैं? इन कैलिसेस, कैलिक्स से निकलते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। ये देखो मेडुलरी पिरामिड्स कहां से निकलते हुए दिख रहे हैं? कैलिक्स से। तो क्लियर हुआ का आपको डायग्राम बताओ जल्दी से, क्लियर हुआ का डायग्राम? कहां से डायग्राम क्लियर हुआ? अगर आप बात करोगे इस साइड से, ठीक है, सेंटर की तरफ, कॉनकेव के सेंटर की तरफ, कॉनकेव शेप में क्या होता है मैम? केव बनती है, गुफा बनती है। तो गुफा के सेंटर की तरफ जाने की अगर आप बात करोगे, ऐसे गुफा बन रही है, तो गुफा के सेंटर में जाने की अगर आप बात करोगे तो जो रीजन जहां से सारी चीजें सेंटर में एंटर कर पा रही हैं वो रीजन कहला रहा है हाइलम। क्या क्या एंटर कर रहा है इस हाइलम से? Renal artery, renal vein, ureter and renal pelvis, ठीक है, ये सब कुछ यहां से एंटर कर रहा है। तो ये रीजन क्या कहला गया? हाइलम। हाइलम के बाद जो रीजन है जिसके अंदर ये सब कुछ एंटर कर रहा है, that is hilum के बाद वाला रीजन is renal pelvis. इस रीनल पेल्विस से जुड़े हुए हैं क्या? इस रीनल पेल्विस से जुड़े हुए हैं क्या? बहुत सारे कैलिक्स, ठीक है, ऐसे रफ बनाते हैं। इस रीनल पेल्विस से जुड़े हुए हैं बहुत सारे कैलिक्स। इन सारे कैलिक्स से जुड़ा हुआ है क्या? इन सारे कैलिक्स से जुड़ा हुआ है क्या? मेड्यूलरी पिरामिड्स, ठीक है, इन सारे कैलिक्स से जुड़े हुए हैं क्या? मेडुलरी पिरामिड्स। और ये जो सारे मेडुलरी पिरामिड्स होंगे यही सब क्या बनाएंगे? मेड्यूला। ये पूरा रीजन क्या कहलाएगा? मेड्यूला। और इसके बाद अब जो रीजन बाकी बच गया है, इस मेड्यूला के बाद अब जो रीजन बाकी बच गया है वो कहलाएगा कॉर्टेक्स। वो क्या कहलाएगा? कॉर्टेक्स कहलाएगा। क्लियर हुई क्या कहानी? कौन कौन से रीजन आपने देखे? आपने देखा कि भाई आउटर मोस्ट अगर हम बात करें कवरिंग की, कैप्स किसकी बात करें हम? किडनी के आउटर मोस्ट कवरिंग की, तो it is the tough capsule. इस टफ कैप्सूल के बाद अगर हम बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं, हम ये देखते हैं मैम कि अगर आप कॉन्केव सरफेस में सेंटर की तरफ बढ़ोगे तो एक रीजन है which is hilum, उसी से एंटर करते हैं renal artery, renal vein, renal pelvis आपको वहीं से नजर आता है, यूरिटर, ठीक है। रीनल पेल्विस के अंदर आप जब देखोगे तो उससे निकल रहे हैं बहुत सारे कैलिक्स, कैलिक्स से जुड़े हुए हैं मेडुलरी पिरामिड्स, मेडुलरी पिरामिड वाला पूरा रीजन कहलाता है क्या, मेड्यूला। उसके बाहर अब एक ही रीजन बचा है जो कि आउटर मोस्ट रीजन है और वो कहलाता है कॉर्टेक्स, ठीक है। ये किडनी का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है जिसमें और भी कई सारे स्पेसिफिकेशंस निकल कर आएंगे। इन मेडुलरी पिरामिड्स के बीच के जो रीजन्स बन रहे हैं ना, इसके बीच में कॉलम्स बन रहे हैं, इन्हें आप रीनल कॉलम कह रहे हो, इन्हें आप रीनल कॉलम कह रहे हो, ठीक है। इन्हें क्या कह रहे हो आप, रीनल कॉलम कह रहे हो, ठीक है। इसकी जो आउटर मोस्ट कवरिंग है इसे आप रीनल कैप्सूल कह रहे हो, रीनल कॉलम, रीनल कैप्सूल, ठीक है। यहां हम पूरा लेबल कर चुके हैं, डन इतना। चलो आगे बढ़े, अब देखते हैं किडनी के स्ट्रक्चर में और क्या है। ये जो भी हम पढ़ रहे हैं ये सब क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ किडनी ना, कि किडनी के स्ट्रक्चर में क्या क्या पाया जाता है, यही पढ़ रहे हैं हम। अब देखो इसमें और क्या होता है। The cortex extends in between the medullary pyramids as renal columns called columns of Bertini. ये जो कॉर्टेक्स है ये आपको, ये जो मेडुलरी पिरामिड्स के बीच वाले जो कॉलम्स दिख रहे हैं ना, इन कॉलम्स को आप क्या कहते हो, इन्हें आप रीनल कॉलम तो कहते ही हो, और क्या कहते हो इन्हें, एक नाम और है, एक नाम और है जो आपने अभी देखा, कॉलम्स ऑफ बर्टिनी, ठीक है। ये जो कॉर्टेक्स एक्सटेंड कर रही है जिनके बीच में, ठीक है, मेडुलरी पिरामिड्स के, इन्हें आप कहते हो क्या, रीनल कॉलम्स, इन्हीं को आप कह रहे हो कॉलम्स ऑफ बर्टिनी, ठीक है। क्या कह रहे हो, कॉलम्स ऑफ बर्टिनी, ठीक है, रीनल कॉलम। ये सारे मेडुलरी पिरामिड्स के बीच में जो आपको हिस्से नजर आ रहे हैं, इन्हें आप मेडुलरी पिरामिड्स कह रहे हो। मेडुलरी पिरामिड्स के बीच वाले रीजन को आप रीनल कॉलम कह रहे हो, और ये रीनल कॉलम को ही आप कहोगे कॉलम्स ऑफ बर्टिनी, ठीक है। इन रीनल कॉलम्स को ही आप कहोगे कॉलम्स ऑफ बर्टिनी। क्लियर है कहानी? बताओ, किडनी के स्ट्रक्चर में अभी तक आपने जो जो भी देखा, जो भी यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, क्या यहाँ तक कहानी क्लियर है? ये पूरा आपका एक सिंगल टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ किडनी, ये पूरा आपका एक सिंगल टॉपिक है स्ट्रक्चर ऑफ किडनी, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ किडनी में आपने ये सब कुछ देखा कि भाई आउटर मोस्ट अगर हम बात करें कवरिंग की तो it is a tough capsule, renal capsule, renal capsule से अंदर जाओगे तो कॉर्टेक्स, कॉर्टेक्स से अंदर जाओगे तो मेड्यूला, मेड्यूला में होंगे कुछ regions which are medullary pyramids, medullary pyramids के बीच में होंगे रीनल कॉलम्स, रीनल कॉलम्स को आप कहते हो कॉलम्स ऑफ बर्टिनी।
रीनल कॉलम्स या मेडुलरी पिरामिड्स पे अब आते हैं। मेडुलरी पिरामिड किससे अटैच्ड है? तो वो अटैच्ड है, किसमें एम्बेडेड है, किसमें अदेयर्ड है, किसके अंदर वो घुसे हुए हैं, तो वो है किसके अंदर, कैलिक्स के अंदर एम्बेडेड है। कैलिक्स को आप, बहुत सारे कैलिक्स हैं, सबको एक साथ क्या कह रहे हो, कैलिसेस कह रहे हो। कैलिक्स के बाद वाला रीजन, कैलिक्स कहाँ जुड़ा हुआ है? कैलिक्स जुड़ा हुआ है रीनल पेल्विस में। रीनल पेल्विस के अलावा इस हाइलम में और क्या-क्या नजर आ रहा है? हाइलम ओपनिंग से अंदर आते हुए दिख रहे हैं renal artery, renal vein and ureter. ठीक है, क्लियर हुई क्या कहानी यहाँ पर? स्ट्रक्चर ऑफ किडनी पूरा कंप्लीट। आगे बढ़े अब, स्ट्रक्चर ऑफ किडनी पूरा कंप्लीट। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं अब किडनी के बहुत इंपॉर्टेंट से हिस्से और इसकी फंक्शनिंग की तरफ। ठीक है, हर एक किडनी में, each kidney has nearly 1 million complex tubular structures called nephrons, which are the functional units. Kidney को क्यों ट्यूबुलर स्ट्रक्चर कहा जाता है? क्योंकि इसके जो फंक्शनल यूनिट है, जहां इसका पूरा का पूरा फंक्शन होने वाला है, जहां ये अपना काम करने वाली है, जो इसकी फंक्शनल यूनिट है वो है क्या? वो है बहुत सारे कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स, जिन्हें आप कलेक्टिवली नेफ्रॉन्स कहते हो। जिन्हें क्या कहते हो? नेफ्रॉन्स कहते हो। किडनी एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, क्यों? क्योंकि उसकी फंक्शनल यूनिट जो है वो है कॉम्प्लेक्स ट्यूब्यूल्स, जिन्हें आप नेफ्रॉन्स कहते हो। क्लियर है क्या कहानी? ये अपने आप में एक क्वेश्चन है, why we call kidney as a tubular structure? Because it is what? It has so many tubules, complex tubules, which are the functional units and also called as nephrons. ठीक है, तो each nephron has two parts. हर एक नेफ्रॉन के दो पार्ट्स होते हैं, glomerulus and the renal tubule. हर एक नेफ्रॉन के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है उसका क्या, ग्लोमेरुलस, और दूसरा होता है उसका रीनल ट्यूब्यूल। रीनल वर्ड तो यूज होना ही होना है, जब तक होना है जब तक आप किडनी पढ़ रहे हो। क्या बोला था मैंने, किडनी के सेंस में, किडनी के एस्पेक्ट में जितनी भी बातें होंगी तो renal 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 term चलेगा। लंग्स के एस्पेक्ट में पल्मोनरी चला था, लिवर की बात चलेगी तो हेपेटिक चलेगा। ठीक है, ये कुछ एग्जांपल्स आपके सामने हैं। अब देखो, हर एक नेफ्रॉन, जब हम कह रहे हैं कि ऐसे बहुत सारे कॉम्प्लेक्स ट्यूब्यूल्स होते हैं जिन्हें आप नेफ्रॉन कह रहे हो, तो एक नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, एक नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, जैसे आप देख भी रहे हो, तो हर नेफ्रॉन में दो पार्ट होते हैं। एक होता है उसका ग्लोमेरुलस, दूसरा होता है उसका रीनल ट्यूब्यूल। ग्लोमेरुलस क्या है और रीनल ट्यूब्यूल क्या है समझते हैं। देखो इस डायग्राम को पहले समझते हैं। यहां पर से ग्लोमेरुलस और रीनल ट्यूब्यूल क्या है सिर्फ उसे देखो। ग्लोमेरुलस आपको ये नजर आ रहा है, नजर आ रहा है। अब ट्यूब्यूल को आप कहीं एक जगह लेबल नहीं कर सकते, ट्यूब्यूल के बहुत सारे पार्ट नजर आ रहे हैं, तो वो एक हमारा सेकंड टॉपिक है डिस्कशन का। ट्यूब्यूल के पार्ट्स पे बाद में आएंगे, पहले डिस्कस करते हैं ग्लोमेरुलस को। नेफ्रॉन के दो पार्ट, ग्लोमेरुलस एंड ट्यूब्यूल। तो ट्यूब्यूल के और भी फर्दर बहुत सारे रीजन्स हैं, पहले हम डिस्कस कर लेते हैं ग्लोमेरुलस को। ग्लोमेरुलस क्या है? Glomerulus is a tuft of capillaries formed by the afferent arteriole, a fine branch of renal artery. Afferent arteriole है क्या? रीनल आर्टरी की ही फर्दर ब्रांच है, ठीक है। एफरेंट आर्टरियोल है क्या? रीनल आर्टरी की ही फाइन ब्रांच है, ठीक है, काफी फाइन ब्रांच है। ओके, तो glomerulus is a tuft of capillaries formed by the afferent arteriole, which is a fine branch of renal artery. जो रीनल आर्टरी अंदर आई थी ना किडनी में, उसी की फाइन ब्रांच है एफरेंट आर्टरियोल। और इस एफरेंट आर्टरियोल से ही बना है क्या? इस एफरेंट आर्टरियोल से ही बना है क्या? ये पूरा एक टफ्ट लाइक स्ट्रक्चर, एक पूरा एक मास, जैसे एक कोई, अम, आप कह सकते हो कि एक कोई कप बन गया है, कप शेप बन गया है, ठीक है, अंदर जिसमें क्या है, काफी सारा स्पेस है। ये किससे बना है? एफरेंट आर्टरियोल से बना है। And blood from the glomerulus is carried away by an efferent arteriole. Glomerulus से अब ब्लड को बाहर ले जाने का काम कौन करेगी? इफरेंट आर्टरियोल, ठीक है, एफरेंट आर्टरियोल और इफरेंट आर्टरियोल। इफरेंट आर्टरियोल क्या करेगी? बाहर ले जाने का काम करेगी। अब यहां पर आई तो है नहीं, तो आप इसको याद रखने के लिए क्या कर सकते हो, ई तो है ना, तो एक्सटर्नल वाले सेंस में आप ई को याद रख सकते हो, एक्सटर्नल वाले सेंस में आप ई को याद रख सकते हो कि चीजों को बाहर ले जाने का काम कौन कर रहा है। एक्सटर्नल मतलब बाहर, तो बाहर लेके जाने का काम कौन कर रहा है? ग्लोमेरुलस से ब्लड को, ब्लड को ग्लोमेरुलस से बाहर ले जाने का काम कौन कर रहा है? एफरेंट आर्टरियोल, इफरेंट आर्टरियोल। और एफरेंट आर्टरियोल क्या कर रहा है? वो लेकर आ रहा है। अब ये लाना ले जाना कर क्यों रहे हैं? ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस में होगा क्या ऐसा, ठीक है, इसके अंदर होने क्या वाला है? नेफ्रॉन के दो हिस्से हैं, इतना तो समझ आया, लेकिन इसमें ऐसा होने क्या वाला है ये समझ लो। Blood from the glomerulus is carried away by an efferent arteriole and the renal tubule begins with a double-walled cup-like structure called as Bowman's capsule which encloses the glomerulus. ये देखो, ये देखो इधर, ये जो कप लाइक स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है, ये कप लाइक स्ट्रक्चर, सी, ये जो कप लाइक स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है जिसके अंदर ये एफरेंट आर्ट्रियोल और इफरेंट आर्ट्रियोल का आपको पूरा ऐसा गुच्छा नजर आ रहा है, ये किसके अंदर है? ये एक कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर है, which is called as Bowman's capsule, जिन्हें क्या कहते हैं? बोमन्स कैप्सूल कहते हैं। बोमन्स कैप्सूल के अंदर एक कप लाइक स्ट्रक्चर के अंदर ये एफरेंट आर्ट्रियोल की फाइन ब्रांचेस दिख रही हैं और इफरेंट आर्ट्रियोल भी वहीं पर दिख रहा है। एफरेंट ब्लड को लेकर आ जाएगा, इफरेंट ब्लड को लेकर चला जाएगा, यहां तक भी क्लियर है। पर ये करेगा क्या इसके अंदर, करेगा क्या ये इसके अंदर, बस ये समझना बाकी है, बस ये समझना बाकी है। चलो देखते हैं। चलो, glomerulus along with Bowman's capsule is called the Malpighian body और रीनल कार्पसल। इन दोनों को एक साथ जब आप कहोगे, किसके साथ? ये जो बोमन्स कैप्सूल है और ग्लोमेरुलस है। ग्लोमेरुलस क्या है? ये जो एफरेंट और इफरेंट आर्टेरियोल ने ये जो पूरा गुच्छा बनाया है ना, ठीक है, जो पूरा गुच्छा बनाया है ना, दिस इज ग्लोमेरुलस। अब इस ग्लोमेरुलस और बोमन्स कैप्सूल जिस कप में ये गुच्छा रखा है, ठीक है, एक कप लाइक स्ट्रक्चर जिसमें ये गुच्छा रखा है, तो वो गुच्छा और वो कप लाइक स्ट्रक्चर, मतलब ग्लोमेरुलस और बोमन्स कैप्सूल, इन दोनों को एक साथ क्या कहते हैं? इस पूरा अपैरेटस को एक साथ क्या कहोगे? इसे एक साथ आप कहते हो क्या? Glomerulus along with Bowman's capsule is called as the Malpighian body or the renal corpuscle. इसे माल्फिजियन बॉडी या रीनल कार्पसल भी कहते हैं, ठीक है, इसे माल्फिजियन बॉडी या रीनल कार्पसल भी कहते हैं। किसे? बोमन्स कैप्सूल को अलॉन्ग विद ग्लोमेरुलस, इसे माल्फिजियन बॉडी या रीनल कार्पसल भी कहते हैं। ये ट्यूब्यूल क्या करेगा? The tubule continues further to form a highly coiled network which is proximal convoluted tubule. ये ट्यूब्यूल क्या करेगा? फर्दर कंटिन्यू करता रहेगा, करेगा, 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 करेगा और बनाएगा एक हाईली कॉइल्ड नेटवर्क जिसे आप पीसीटी कहते हो, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल कहते हो। ये कहाँ है? देखो, ये जो आप यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है, ये जो आप यहाँ पर देख रहे हो माल्फिजियन ट्यूब्यूल की बात हम कर रहे हैं ना, सी माल्फिजियन बॉडी की हम बात कर रहे हैं, हम इस रीनल कार्पसल की बात कर रहे हैं और उसके बाद हम कह रहे हैं कि अब ये जो ट्यूब्यूल है ये आगे और ज़्यादा कॉइल होता रहेगा और एक बहुत ज़्यादा हाईली कॉइल्ड नेटवर्क बनाएगा जिसे आप पीसीटी कह रहे हो, मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल कह रहे हो। ये पीसीटी देखो, आपको अभी आगे वाले स्ट्रक्चर में अपन देखते हैं। ये जो स्ट्रक्चर था ना, ये वाला स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर में हम देखेंगे इन सबको कि पीसीटी क्या है, डीसीटी क्या है। यहां से देखो ये ग्लोमेरुलस से निकल कर आया बोमन्स कैप्सूल से, माल्फिजियन कार्पसल से, और यहाँ से ये और ज्यादा कॉइल्ड होता जाएगा और जिसे आप कह रहे हो पीसीटी। ऐसे ही होता है, फिर एक डीसीटी भी होता है, ठीक है। ये सारी चीजें आपको ट्यूब्यूल्स के बारे में पढ़नी है। यही दो पार्ट आपने बोला है नेफ्रॉन का, एक तो क्या बोला है, एक बोला है बोमन्स कैप्सूल ग्लोमेरुलस, और दूसरा बोला आपने क्या, ट्यूब्यूल्स। अब इन ट्यूब्यूल की कहानी पे आएंगे धीरे धीरे करके। चलो ट्यूब्यूल की कहानी पर आते हैं। हम्म, एक बहुत ही बढ़िया सा स्ट्रक्चर जिसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। इस पूरे नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में ये हेयर पिन शेप्ड स्ट्रक्चर कौन सा है? हेयर पिन कौन सी वाली? अगर आपने जूड़ा पिन देखी हो ना, ऐसी वाली, ऐसी जूड़ा पिन होती है एक लड़कियों की, अगर आपने देखी हो, ठीक है, ऐसे करके एक जूड़ा पिन होती है, you pin जिसे कहते हैं। तो वैसा ही एक हेयर पिन शेप्ड लूप होता है किसके अंदर, किडनी के इस नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है। इससे क्वेश्चंस आते हैं कि हेयर पिन शेप्ड कौन सा स्ट्रक्चर है, कौन सा पार्ट है नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में, तो it is Henle's loop या लूप ऑफ हेनले, ठीक है। हेनलेज लूप या लूप ऑफ हेनले जो कि हेयर पिन शेप्ड होता है, कहाँ होता है चलो देखेंगे अभी, इसे रीड करो फिर देखते हैं नेक्स्ट डायग्राम में। Hair pin shaped Henle's loop is the next part of the tubule which has a descending and an ascending limb. ये ट्यूब्यूल का नेक्स्ट पार्ट होता है जिसमें एक डिसेंडिंग और एक असेंडिंग दोनों लिम्ब होती हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई चीज ऐसे हेयर पिन शेप्ड है तो वो डिसेंडिंग भी होगी असेंडिंग भी होगी, उसमें दोनों लिम्ब होंगे, दोनों लिम्ब होंगे ना उसमें। ये वाला you pin अगर उसे बनाना है, हेयर पिन अगर उसे बनाना है तो उसमें डिसेंडिंग लूप भी होगा असेंडिंग लूप भी होगा। सिंपल सी बात थी ये तो, ये तो बहुत सिंपल सी बात थी। अब इसे जरा अपन नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में देख लें, इसे जरा अपन नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर में देख लें कि कहां पाया जा रहा है। चलो आ जाओ, देखो ये रहा नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर और फटाफट से जरा देख के बताओ यहाँ you pin कहाँ दिख रही है। बिल्कुल दिख रही है मैम, क्लियरली दिख रही है, ये देखो you pin दिख रही है। किस किस को नहीं दिखाई दी है you pin? बिल्कुल दिख रही है मैम, बिल्कुल दिख रही है। बस यही तो कहा आपसे कि ये जो बोमन्स कैप्सूल, ग्लोमेरुलस और इसके अलावा आपको जो स्ट्रक्चर नजर आया क्या, ट्यूब्यूल्स का, इसके पार्ट्स में आपने देखा कि यहां देखो ये ग्लोमेरुलस किससे मिलके बना है, एफरेंट आर्ट्रियोल और इफरेंट आर्ट्रियोल का गुच्छा है यहाँ पर, ठीक है। बहुत ज्यादा फाइन ब्रांचेस हैं जो कि ऑलरेडी किसकी फाइन ब्रांचेस हैं, आयोटा की, ठीक है, रीनल आयोटा की। अब इन फाइन ब्रांचेस को रखा किसके अंदर है, एक cup shaped structure which is Bowman's capsule, ठीक है। इसके बाद अब जरा एक बार डायग्राम में फटाफट से देखो ट्यूब्यूल्स को, फिर अपन आते हैं ट्यूब्यूल के ऊपर, नेफ्रॉन के दूसरे हिस्से ट्यूब्यूल के ऊपर।
चलो, ट्यूब्यूल्स की कहानी में कुछ नहीं है, जो आपने अभी देखा, माल्फिजियन कार्पसल आपने इसे कहा, राइट। अब इस कौन से स्ट्रक्चर को कहा, ग्लोमेरुलस और बोमन्स कैप्सूल के कंबाइंड स्ट्रक्चर को। इस कार्पसल के बाद अगर आप देखोगे ट्यूब्यूल्स की कहानी को देखना स्टार्ट करोगे तो सबसे पहला ट्यूब्यूल देखो, डायग्राम में देखो, सबसे पहले सबसे पहला ट्यूब्यूल आपको नजर आ रहा है PCT, which is proximal convoluted tubule. Then आपको नजर आ रहा है लूप ऑफ हेनले या हेनलेज लूप, जो कि एक हेयर पिन शेप्ड स्ट्रक्चर है, ठीक है। You pin shaped होता है, जूड़ा पिन जिसको बेसिकली कहते हैं, अगर आपने कभी देखा हो अपनी बहन वगैरह का, ठीक है, तो you pin shape होता है इसका। अब ये you pin आपको बिल्कुल क्लियरली विजिबल है, यहाँ पर बिल्कुल you pin बन रहा है। इसके बाद जो ट्यूब है, this is distal convoluted tubule, जो आप नेक्स्ट पढ़ने वाले हो, और यहां पर ये हो गया लूप ऑफ हेनले या हेनलेज लूप। इस लूप में दो लिम्ब आपको नजर आएंगे, एक होगा descending limb of limb of loop of Henle, ये नीचे की तरफ जा रहा है, डिसेंड कर रहा है, और एक होगा ascending limb of loop of Henle, ठीक है। हेनलेज लूप में दो पार्ट आएंगे, डिसेंडिंग और ascending limb of the loop, ठीक है, डिसेंडिंग लिम्ब और ascending limb of the Henle's loop, loop of Henle. ये हुआ इसका पार्ट। इसके बाद वाला जो ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर है, this is distal convoluted tubule. मतलब आप देखोगे अगर ध्यान से तो आपने ट्यूब्यूलर पार्ट को कितने रीजन में डिवाइड किया, आपने बोला एक है भाई पीसीटी, आपने बोला एक है डीसीटी, दोनों के बीच में है यूपिन, वो क्या कहलाता है, हेनलेज लूप हो गया। इसके बाद अब ये सब कहाँ जाके एंड होगा, ये जाके मर्ज हो जाएगा किसमें, कलेक्टिंग डक्ट में, जो कि सारे नेफ्रॉन को एक दूसरे से जोड़ती है। कलेक्टिंग डक्ट में जाके ये डीसीटी ऐड हो गया और जो कि सारे नेफ्रॉन को एक दूसरे से जोड़ती है, सबका क्या करती है वो सिक्रीशन कलेक्ट करती है, ठीक है, सबका मटेरियल वो क्या करती है, कलेक्ट करती है। तो this duct is collecting duct. Simple tubular structure में कहां से कहानी शुरू हुई, कहानी शुरू हुई कहां से, कहानी शुरू हुई मैम मालफिजियन कार्पसल से, जिसके अंदर है ग्लोमेरुलस और क्या है रखा हुआ है कहां पर, एक cup shaped structure Bowman's capsule में। ग्लोमेरुलस में क्या है अगर उस पर भी बात करें तो एफरेंट आर्ट्रियोल और इफरेंट आर्ट्रियोल का वहां पर क्या है, पूरा गुच्छा है, ठीक है, जो कि आगे और भी पूरे में पूरे इस हेनलेज लूप तक उलझा हुआ है, और उसे आप कह रहे हो यहाँ पर वाजा रेक्टा। इसे आप क्या कह रहे हो, वाजा रेक्टा कह रहे हो। ओके, ये पूरा डायग्राम इसी चीज से बना। नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर यही है जिसके अंदर ये हुआ क्या, माल्फिजियन कार्पसल। इसके बाद जो हाईली कॉइल्ड ट्यूब नजर आएगी which is PCT, मतलब प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। इसके बाद एक यू पिन शेप्ड स्ट्रक्चर दिखेगा which is the loop of Henle. Loop of Henle की बात अगर करते हैं तो it has two limbs, descending limb of loop of Henle and ascending limb of loop of Henle.
Then इसके बाद कंटिन्यू करेगा एक और tube which is the distal convoluted tubule, which is the distal convoluted tubule, जो जाकर मर्ज हो जाएगा, ज्वाइन हो जाएगा, कंबाइन हो जाएगा किसके अंदर? कलेक्टिंग डक्ट के अंदर। किसके अंदर कंबाइन हो जाएगा? कलेक्टिंग डक्ट के अंदर जाके कंबाइंड हो जाएगा। क्लियर है क्या कहानी? बोल दिया करो यार हाँ या ना या नो नो ना ये यस नो मे बी, ऐसे कुछ आई यू यू करके जबा जबा करके कुछ तो बोला करो, हैं चुपचाप बैठ के सुनते रहते हो, कुछ तो बोला करो कम से कम। दो स्ट्रक्चर पढ़ चुके हो, किडनी का स्ट्रक्चर पढ़ चुके हो और नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर पढ़ चुके हो, human excretory system पढ़ चुके हो, पार्ट्स पढ़ चुके हो, कहीं तो बताओ, कहीं तो बताओ कितना समझ आया। ठीक है, अब यहाँ पर हम देख चुके हैं पीसीटी और लूप ऑफ हैनले के बारे में, हैनलेज लूप के बारे में, hair pin shaped structure part कौन सा है नेफ्रॉन का, लूप ऑफ हैनले क्वेश्चन आता है, बैठा के रखना दिमाग में। थर्ड देख लेते हैं डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। जो असेंडिंग लिम्ब होगा वो एक another highly coiled tubular region में कंटिन्यू होता रहेगा आगे। ये देखो, ये असेंडिंग लिम्ब आगे कंटिन्यू हो रहा है किस रीजन में, एक और highly coiled loop which is distal convoluted tubule, मतलब DCT, PCT, loop of Henle, DCT and collecting duct. कहानी खत्म। तो the DCTs of many nephrons open into a straight tube, और कई सारे नेफ्रॉन की डीसीटी, देखो कई सारी दिख भी रही है, ये क्या है डीसीटी, ये क्या है डीसीटी, किसी दूसरे नेफ्रॉन की। कलेक्टिंग डक्ट में, डक्ट में अगर कुछ भी आपको दिखाई दे रहा है तो वो सब क्या है डीसीटी, क्योंकि कलेक्टिंग डक्ट में जाके मर्ज कौन हो रही है, हर नेफ्रॉन का डीसीटी आके मर्ज होता है, मतलब डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आके मर्ज होता है। ठीक है, तो DCTs of many nephron open into a straight tube which is called as collecting duct and many of which converge and open into a renal pelvis. और आपने किडनी का स्ट्रक्चर देखा ही कि ऐसे कई सारे कलेक्टिंग डक्ट आके कहाँ ओपन हो जाते हैं, मर्ज हो जाते हैं रीनल पेल्विस में आके। कहाँ हो जाते हैं, रीनल पेल्विस में आके मर्ज हो जाते हैं through medullary pyramids in the calyces. ठीक है, ये स्ट्रक्चर आप देख चुके हो, देख चुके हो ना, कहाँ देख चुके हैं मैडम? अरे यार यही बात अच्छी नहीं लगती मुझे। ये देखो, यहाँ देख चुके हो आप, यहाँ देख चुके हो आप, ये सारे मेडुलरी पिरामिड से जिनके अंदर ये सारे ट्यूब्यूल भरे पड़े हैं, इन ट्यूब्यूल से कलेक्टिंग डक्ट जो है वो आगे आके कहाँ मर्ज हो जाएगी, कलेक्टिंग डक्ट सबकी, सारे ट्यूब्यूल की कलेक्टिंग डक्ट आके कैलिसेस के थ्रू, मेडुलरी पिरामिड से कैलिसेस के थ्रू सबकी कलेक्टिंग डक्ट आके कहाँ मर्ज हो जाएगी, कहाँ पर होगी, पेल्विस में, रीनल पेल्विस में मर्ज हो जाएगी। यही तो कह रहे हैं, यही तो कह रहे हैं कि कैलिसिस से होते हुए मिडिल मेडुलरी पिरामिड से सारे अंदर जितने भी नेफ्रॉन है हर पिरामिड के, उन सब की कलेक्टिंग डक्ट आकर मेड्यूल सॉरी रीनल पेल्विस में आके मर्ज हो जाएगी, फ्यूज हो जाएगी। यही तो कहा। Then कहां तक पढ़ लिया हमने, यहां तक पढ़ लिया। नाउ हम्म, सी द माल्फिजियन कार्पसल। अब बात करते हैं, हम दोनों स्ट्रक्चर तो पढ़ लिए, डायग्राम भी पढ़ लिए। अब बात करते हैं कि ये जो माल्फिजियन कार्पसल है, पीसीटी है, डीसीटी है नेफ्रॉन का, they are situated in the cortical region of the kidney. ये सब रीजन किडनी के कॉर्टिकल रीजन में प्रेजेंट होते हैं, whereas the loop of Henle dips into the medulla. ठीक है, ये सारे रीजन्स किडनी के कॉर्टिकल पार्ट में होते हैं, ये सारे पार्ट किडनी के कॉर्टिकल रीजन में होते हैं। कहाँ होते हैं? आपने देखा था ना कॉर्टेक्स एंड मेड्यूला, तो कॉर्टिकल पार्ट में ये सारे रीजन्स होते हैं, ये सारा ट्यूबुलर पार्ट। और जो इसके लूप ऑफ हेनले की आप बात कर रहे हो, ये यूपिन जो है ना लूप ऑफ हेनले की, ये आके कहाँ डिप होती है? ये मेड्यूला में आके डिप होती है। ये कहाँ आके डिप होती है? ये मेड्यूला में आके डिप होती है। तो इन मेजोरिटी ऑफ नेफ्रॉन्स, ज्यादातर नेफ्रॉन की अगर हम बात करें तो जो लूप ऑफ हेनले होता है वो बहुत छोटा होता है and extends only very little into the medulla. Medulla में आके बहुत ही कम एक्सटेंड होता है, मतलब लूप ऑफ हेनले ज्यादा, ज्यादातर नेफ्रॉन की अगर हम बात करें तो बहुत छोटा होता है और मेड्यूला में बहुत कम ही आके वो क्या होता है, इंसर्ट होता है। Such nephrons are called as cortical nephron, क्योंकि उनका मैक्सिमम हिस्सा कहां पर है, कॉर्टिकल रीजन में ही है। मेडुला में आके उनका जो लूप ऑफ हेनले है उसको आना चाहिए था, पर वो छोटा है तो बहुत कम ही उसमें क्या हो रहा है, उसके अंदर एक्सटेंड हो रहा है मेडुला के अंदर। इसलिए ऐसे नेफ्रॉन्स को आप कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहते हो। क्या कहते हो? कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहते हो, जिनका 90% मैक्सिमम हिस्सा कहाँ है, कॉर्टिकल रीजन में ही है, मेडुलरी रीजन में बहुत कम है। तो क्या कहोगे इन्हें आप कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स कहते हो। And in some of the nephrons the loop of Henle is very long, और अगर हम कुछ नेफ्रॉन्स की बात करें तो लूप ऑफ हेनले इतना लंबा होता है that it runs deep into the medulla, कि वो मेड्यूला में काफी डीप तक एक्सटेंड कर रहा होता है। तो ऑब्वियस सी बात है मैम, ऐसे वाले नेफ्रॉन को मेड्यूलरी कहते होंगे। ऑब्वियस सी बात है मैम, ऐसे वाले नेफ्रॉन को मेड्यूलरी कहते होंगे। इतना तो हम समझ ही गए, क्या कहते हैं, मेडुलरी कहते हैं। ठीक है, तो जिनका मैक्सिमम हिस्सा कॉर्टिकल रीजन में ही है, लूप ऑफ हेनले छोटा है, उनको आप कॉर्टिकल नेफ्रॉन कहोगे। जिनका लूप ऑफ हेनले बड़ा है, लंबा है, जो कि मेडुलरी रीजन में काफी अंदर तक एक्सटेंड कर पा रहा है, तो these nephrons are called as juxta medullary nephrons. क्या कहोगे? जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स कहोगे। सिंपल है टर्मिनोलॉजी, सिंपल ही है यार, अभी तक तो कोई दिक्कत वाली बात निकल कर आई नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं ma'am it is not simple dimple, तो बता दो मुझे, और अगर लग रहा है कि yes ma'am it is simple dimple, तो भी बता दो मुझे, बिना बताए तो पता चलेगा नहीं। ठीक है, चलो अब बात करते हैं हम आर्ट्रियोल की। The efferent arteriole emerging from the glomerulus. अब ये जो इफरेंट आर्ट्रियोल ग्लोमेरुलस से बाहर निकल कर आ रही है, this forms a fine capillary network, capillary network. ये एक काफी बहुत ही फाइन, बहुत ही बारीक सा कैपिलरी नेटवर्क बनाती है पूरा अपना इस पूरे रीनल ट्यूब्यूल के आसपास, जिसे आप कहते हो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज, जिन्हें आप कहते हो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज, क्योंकि ये पूरे ट्यूब्यूल के आसपास उसकी पेरीफेरी में ये पूरा अपना फाइन नेटवर्क बनाती है। इस फाइन कैपिलरी नेटवर्क को आप कहते हो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। क्या कहते हो इन्हें आप? पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज कहते हो। इस फाइन नेटवर्क, इस फाइन ब्रांच ऑफ कैपिलरीज को आप पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज कहते हो, जो किसने बनाई है? जो ग्लोमेरुलस से निकलने वाली इफरेंट आर्ट्रियोल ने ही बनाई है। ठीक है, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज कहला गई। And a minute vessel of this network runs parallel to the Henle's loop. A minute vessel of this network runs parallel to the Henle's loop, forming a U-shaped vasa recta. वही स्ट्रक्चर जो हमने यहाँ देखा कि इस पूरे लूप के आसपास आपको एक और लूप ऐसा उलझा हुआ नजर आ रहा है, which is called as the vasa recta. ठीक, तो वासा रेक्टा इज एब्सेंट और highly reduced in cortical nephrons. अब अगर हम उन नेफ्रॉन्स की बात करें जिनमें ये लूप ऑफ हेनले बहुत ही छोटा है, ठीक है, जो कि मेडुलरी रीजन तक पूरा आ ही नहीं रहा, मतलब कॉर्टिकल नेफ्रॉन है, तो उनमें ये वासा रेक्टा या तो क्या होती है, या तो एब्सेंट होती है या फिर हाईली रिड्यूस्ड होती है। ठीक है, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स में वासा रेक्टा, क्योंकि भाई लूप ऑफ हेनले ही छोटा है ना, लूप ऑफ हेनले ही छोटा है, तो वासा रेक्टा जो उसके आसपास पूरा उसकी पेरीफेरी पे बनाने वाली है पूरा ये ब्रांच, तो वो भी कैसी होगी, या तो एब्सेंट होगी या बहुत ज्यादा रिड्यूस, बहुत ज्यादा छोटी होगी। मतलब कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स के केस में जिनमें लूप ऑफ हेनले छोटा होता है, वहां पर आप बोलोगे कि वासा रेक्टा या तो एब्सेंट होती है या फिर बहुत ज्यादा रिड्यूस्ड होती है, हाईली रिड्यूस्ड होती है। और अगर बात करेंगे आप जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स की, तो वहां पर तो लूप ऑफ हेनले भी बड़ा होता है और वासा रेक्टा भी ज्यादा बड़ी होती है। ठीक है, ओके, एक बार जरा मुझे फटाफट से बताओ कि अभी तक हमने इस पूरे human excretory system में जितने भी पार्ट्स को पढ़ा है, जितने भी रीजन्स को पढ़ा है, क्या ये सारे रीजन समझ में आए हैं? एक बार हम फटाफट से फिर पूरे लेक्चर का रिव्यू लेके आते हैं कि शुरुआत से अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा है। फटाफट से दो मिनट के अंदर पूरे लेक्चर का रिव्यू लेके आते हैं। एक बार आप लोग कमेंट कर दो कितने टॉपिक समझ में आए। Human excretory system में अगर बेसिकली देखा जाए तो excretory system के parts, then structure of kidney, then structure of nephron, then PCT, DCT, loop of Henle, इन सबका स्ट्रक्चर, then glomerulus, वासा रेक्टा, ये सब कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे।
इससे पहले इंट्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो इंट्रोडक्शन में इंपॉर्टेंट था कौन सा ऑर्गेनिज्म क्या एक्सक्रीट करता है, क्या कहलाता है, ये सब कुछ, किसको एक्सक्रीट करने में कितना पानी लगता है, कौन सा टॉक्सिक है कौन सा नहीं है, हम कैसे ऑर्गेनिज्म है, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए। फिर निकल कर आए इसमें से कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम्स, किडनी का स्ट्रक्चर, नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर, human excretory system का स्ट्रक्चर, ये तीन इंपॉर्टेंट डायग्राम्स हो गए, ठीक है। ग्लोमेरुलस का स्ट्रक्चर, ठीक, these are the important diagrams. अब बात करते हैं एक पूरे कंप्लीट रिव्यू की कि भाई हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा है इस लेक्चर में। इंट्रोडक्शन तो हम देख चुके थे पूरा, इंट्रोडक्शन से आते हैं आगे human excretory system पे। तो भाई वी आर यूरियोटेलिक, हम यूरिया एक्सक्रीट करते हैं, ठीक, मतलब हमें मॉडरेट अमाउंट ऑफ वाटर चाहिए और ये मॉडरेटली ही टॉक्सिक है, बहुत ज्यादा टॉक्सिक नहीं है जैसे कि अमोनिया होता है मोस्ट टॉक्सिक, तो इसलिए इसे हम अपनी बॉडी में स्टोर कर सकते हैं कम, कम से कम कुछ वक्त तक, ऐसा नहीं कि हमेशा, पर कर सकते हैं, ठीक है, मॉडरेटली टॉक्सिक है। एंड किडनीज कैसी होती हैं? रेडिश ब्राउन होती हैं, बीन शेप्ड होती हैं। डायमेंशंस हमने इनके पढ़े कि डायमेंशन कैसा है भाई, 10 to 12 centimetre in length, 5 to 7 centimetre in width, 2 to 3 centimetre in thickness and average weight की अगर बात करें तो it is 120 to 170 grams. ये हुआ इसका dimension and weight and everything. अब बात कर रहे हैं हम पूरे स्ट्रक्चर की किडनी के। तो किडनी के स्ट्रक्चर में हमने क्या पढ़ा है, डायग्राम देखो ये वाला। हम्म, इस स्ट्रक्चर में हमने ये पढ़ा है कि कॉनकेव शेप से सेंटर की तरफ अगर आओगे, फटाफट से दो मिनट के अंदर पूरा आपको रिवीजन करा रही हूँ, फटाफट से देखो। कॉनकेव शेप के सेंटर की तरफ अगर आओगे तो जो ओपनिंग है जिससे सारी चीजें अंदर एंटर कर रही हैं, this is called as hilum. Hilum से क्या क्या अंदर एंटर कर रहा है, renal artery, renal vein, ureter, ये सब कुछ अंदर एंटर कर रहा है। हाइलम से अंदर आके देखोगे तो आपको एक बिल्कुल आ, फनल शेप आप बोलोगे कि एक स्ट्रक्चर नजर आ रहा है जो कहला रहा है रीनल पेल्विस। रीनल पेल्विस में आप देखोगे तो बहुत सारे रीजन्स निकले हुए हैं, कैलिक्स हैं वो सारे के सारे, सबको एक साथ क्या बोलोगे, कैलिसिस। कैलिसिस से जुड़े हुए हैं क्या, मेडुलरी पिरामिड्स। मेडुलरी पिरामिड्स के बाद वाला हिस्सा जो बच गया वो क्या है, वो है कॉर्टेक्स। तो मतलब किडनी के दो जोन आपने डिफाइन किए, उसकी पूरी जो बाउंड्री है वो काफी टफ कैप्सूल है जिसे रीनल कैप्सूल कहोगे। अंदर वाला जो अब आप देखोगे कि बाउंड्री के साइड का पूरा region, this region is, this region is cortex और अंदर वाला region is medulla. Medulla divided है बहुत सारे जोन्स में जिन्हें आप कहते हो मेडुलरी पिरामिड्स, ठीक है। मेडुलरी पिरामिड्स के अंदर की कहानी अगर हम देखें तो मेडुलरी पिरामिड्स के अंदर की कहानी और नेफ्रॉन्स की कहानी पर अब अपन आते हैं। नेफ्रॉन्स की कहानी क्या थी? अच्छा हाँ, एक ध्यान देना, ये जो मेडुलरी पिरामिड्स हैं इनके बीच के जितने भी कॉलम्स हैं इन्हें आप रीनल कॉलम कहते हो और इन्हीं रीनल कॉलम को आप कॉलम्स ऑफ बर्टिनी भी कहते हो, ठीक है। फिर आए आप कहां पर, आप आए नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर पे। नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर कैसा है? ग्लोमेरुलस है, एफरेंट आर्ट्रियोल, इफरेंट आर्ट्रियोल का गुच्छा है जिसको रखा हुआ है एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर में which is Bowman's capsule. Glomerulus और बोमन्स कैप्सूल को एक साथ आप कहोगे क्या, मालफिजियन कार्पसल। इस मालफिजियन कार्पसल के बाद जो ट्यूब रन करेगा वो ट्यूब बहुत ज्यादा कॉइल्ड हो जाएगा और आप उसे कहोगे प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल।
पीसीटी के बाद आएगा loop of Henle which is the U pin और the hair pin shaped structure, जिसमें एक होगा डिसेंडिंग लिम्ब नीचे जाता हुआ, एक होगा असेंडिंग लिम्ब ऊपर जाता हुआ। उसके बाद ये फिर से हाईली कॉइल्ड होने लगेगी ट्यूब और कहलाएगी distal convoluted tubule. Distal convoluted tubule जाके मर्ज हो जाता है किसके साथ? कलेक्टिंग डक्ट के साथ। जितने भी नेफ्रॉन्स हैं सबके डीसीटी आके कलेक्टिंग डक्ट में मर्ज हो जाते हैं। ये पूरा का पूरा नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है, जिसे आप दो पार्ट में डिवाइड करते हो, ग्लोमेरुलस एंड ट्यूब्यूल्स। ठीक है, ट्यूब्यूल्स में आपने देखा क्या क्या है, पीसीटी है, डीसीटी है, लूप ऑफ हेनले आपने देखा। लूप ऑफ हेनले के बारे में एक चीज हमने पढ़ी कि जो नेफ्रॉन्स कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स होते हैं, मतलब जिनका मैक्सिमम हिस्सा कॉर्टेक्स में होता है, मेडुला में बहुत कम होता है, इनका लूप ऑफ हेनले छोटा होता है। और लूप ऑफ हेनले छोटे होने के साथ साथ जो वाजा रेक्टा हो है वो भी कैसी होती है इसमें, या तो एब्सेंट या हाईली रिड्यूस्ड। और बात करें मेडुलरी, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन की, तो वहां पर लूप ऑफ हेनले भी ज्यादा होता है, मेडुला में एक्सटेंड होता है और वाजा रेक्टा भी ज्यादा होती है। ठीक है, साइज में भी बड़ी होती है और प्रेजेंट भी होती है। ठीक है, तो ये थी कहानी अभी तक के पूरे लेक्चर की। अब यहां पर जो मेन मेन पॉइंट्स थे हमने उसे रिवाइज भी किया। ठीक है, अब क्या करना है, अब मिलना है हमें नेक्स्ट लेक्चर में, और तब तक के लिए आपको क्या करना है, एक बार जरा याद तो कर लो क्या डायलॉग मारती हूं मैं, जल्दी से याद तो कर लो क्या डायलॉग मारती हूं मैं। नेक्स्ट लेक्चर में हमें मिलना है और उस नेक्स्ट लेक्चर के पहले आपको कोई भी चीज बाकी नहीं बचने देनी है। फटाफट से जाना है अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains के प्लेलिस्ट सेक्शन में, रिकॉर्डेड लेक्चर्स की प्लेलिस्ट आप ढूंढ लोगे मुस्कान मैम की, सारे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, करेंगे क्या इसी चैप्टर के नए टॉपिक को prepare. Till then bye bye, take care everyone.